रूस में गए थे प्रधानमंत्री।
हम्म, फिर से उठ चला।
रूस?
नहीं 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 नहीं।
बोले क्या बात करते हो आप? इतनी उम्र तो है नहीं आपकी आपके पैदा होने से पहले स्टालिन मर गए थे।
निकल गए थे।
बोले मैं इसी चीज़ के लिए धन्यवाद करना।
कि अच्छा वो नहीं है। आप उल्टी दिशा में बहने के लिए अच्छा कोई रेट वेट नहीं होगा?
हम्म।
एकदम अनअपोलोजेटिक है।
अनअपोलोजेटिक शिव जी के साथ तेज प्रताप भी मत आ गए। आखिरी वाले में ना कि अबे और है क्या? एक दो बाल्टी की बात हुई थी यार। सत्रह बाल्टी डाल चुके तीन ताल के रिकॉर्डिंग स्टूडियो का पारा बढ़ता हुआ।
क्योंकि आज ताऊ नहीं है ना। ताऊ जब रहते हैं तो क्या है ना कि अगर ज़िंदगी हो तेरे संग हो बलमा।
पारो शांत रहता है।
इसके बाज़ार में मोहब्बत की दुकान में रहता उसमें।
एक पे बच्चा बच्चन साहब ललच रहे हैं मुंशी जी को देख रहे हैं। I can relate to that
<laughs> वही वही।
Munshi
जब वो चीखता था तो आप कहते थे दो चम्मच बरांडी पिला दो। जब वो खांसता था तो आप कहते थे दो चम्मच बरांडी पिला दो।
बरांडी पिला दो मुंशी जी प्राण यस
आज वही दो चम्मच शराब की बरांडी शराब की बोतल बन गई है।
मिर्जापुर देखी?
मिर्जापुर रहे हैं हम। देखे नहीं है।
तो सौभाग्य न सब दिन सोता है देखें कब टेंडर होता है।
लेकिन हाँ होता है।
मार डाला अल्लाह मार डाला।
कौन कमबख्त बर्दाश्त करने के लिए पीता है?
प्यार में जान देने की तैयारी होनी चाहिए। पता कौन सी पिक्चर का है?
अब हमसे पूछ रहे हो यार हम तो बता ही देंगे।
इसीलिए तो पूछ रहे हैं इसीलिए तो पूछा।
अरे ये इसी की खा रहे हैं हम बता रहे हो
बट
इसी की बस पूछ रहे हैं।
यार हम भी वकील हैं।
टीवी पे जब आना शुरू होता है तो मेरे दोस्त मुझे फ़ोन करते थे कि शराब यार ये देख लो।
हम्म।
तो मैं अपने लिए ला के बैठ के देख के ठीक है?
शराबी देखनी है शराबी बनना नहीं है।
हाँ शराब नहीं बनना था मुझे ना। कितने दिनों के बाद है आई सजना रात मिलन की। तो ऐसा जुलका भाभी।
अरे मामा नीलम को देखो देखो तुम्हारी मामी है।
एक तो बात बताएँ लेकिन तुम कटवा दोगे। रहने देते हैं ये सवाल भी मेरे साथ चला जाएगा।
एक और जोक आया पर वो भी कट जाएगा तो छोड़।
कट जाएगा। नजराना साजन का प्यार।
कोई रोज सवेरे जंगल पत्तों को बजाकर गीत गढ़ता है कोई। कोई चिड़ैया अपने बच्चों को पांख से सहलाती है। प्रकृति कहती है कि हिरणों अपनी टोलियों में कुलांचे भरने और दौड़ लगाने की पुकार भरो। और कोई शेरखान अपनी दहाड़ से जंगल की आखिरी नींद तोड़ता है। लेकिन इन सभी उपक्रमों को धता बताते हुए मक्खियों के झुंड, बाघ के अनुशासन और बंदर की फुर्ती को कोई मधुप्रेमी भालू कहता है कि पार्टनर, कोई और काम करो, थोड़ा तो आराम करो। आराम करो क्योंकि अब हम न जंगल रहे न जंगली, हम भी एक सनीमा है, क्योंकि कोई खांचा हमारी कहानियाँ बाँचेगा।
दोस्तों, दोष सरदार को न दीजिएगा, इसलिए तीन ताल के इस प्रारंभिक प्रवचन में ही बता देता हूँ कि आज दो बिल्लियों की लड़ाई में बंदर का पक्ष लेने वाला आदमी नहीं है। आज हैं एक सनीमा और दूसरे जंगल जीवी। इन दोनों के बीच मैं प्रस्तोता जीवी शुरू करता हूँ। सठियाया हुआ पॉडकास्ट तीन ताल, उसके सीज़न दो का साठवां एपिसोड, आसिफ़ खां चा मझले भैया निशांत और कुलदीप सरदार के साथ। जय
जय
जय हो जय
हो जय हो।
हो जय हो जय हो।
हो जय हो जय हो।
आज हम अच्छा ताऊ ने उपलब्ध ना रहने का जो दिन चुना है, जब तीन ताल सठिया रहा है दूसरी बार।
हम्म। तो बचे होंगे ताऊ। हालाँकि ताऊ को इससे फ़र्क नहीं पड़ता वो खुद कहते हैं कि आ, मेरी उम्र ज़्यादा है।
हाँ।
और तीन ताल सठिया कि नहीं तीन ताल जवान था।
साठा सो पाठा। हम्म।
हाँ तुम सही कह रहे हो साल की तरह तीन ताल साल के पेड़ की तरह है सौ साल खड़ा सौ साल पड़ा और सौ साल सड़ा।
हम्म।
तीन सौ साल तो ऐसा ही बता तुम और हम निकल लेंगे
हम्म।
सही है।
आप भी निकलेंगे।
हम नहीं निकलेंगे।
हाँ नहीं निकले निकलना जाना सबको है कोई यहाँ पे वो नहीं है।
अभी अभी हम ज़िंदा हैं।
अभी हम ज़िंदा है ठीक है तो उसमें जाएँगे और जो प्रॉमिस कर रहे हो तुम भूल नहीं रहे हो।
प्रॉमिस कुछ नहीं भूलेंगे। एक बार पहले ये बता देते हैं कि ताऊ नहीं है तो स्वास्थ्य कारणों से ताऊ उपलब्ध नहीं, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आएगा, पूछेगा
हाँ
हाँ कहाँ है?
कहाँ है ताऊ नहीं।
ताऊ ने कोशिश आज भी की थी कि वो आएँगे इस
हाँ तो उनको उनको डिस्करेज किया गया है कि मत आइए।
हाँ हाँ।
हाँ उनको थोड़ी रेस्ट की ज़रूरत है।
हाँ
और
परसों ये शूट होता है थर्सडे को आज फ्राइडे का उन्होंने कोशिश की लेकिन तबीयत नहीं सही थी तो फिर बोला गया कि आप रेस्ट कीजिए और तीन तालियों को मतलब सेहत से ज़्यादा ताऊ की तो मुझे लगता है कि
फ्राइडे कर रहे हैं।
सही बात है।
ज़्यादा ज़रूरी कुछ भी नहीं है।
हाँ।
और शुक्रवार का दिन है जब हम आज रिकॉर्ड कर रहे हैं तीन ताल जनरली गुरुवार करते हैं। शुक्रवार के दिन ही 12 जुलाई के दिन एक नया शो स्पिन ऑफ वो क्या है वो नार्कोस का बेटर कॉल सॉल आ रहा है।
यस <laughs>
तीन ताल का पहला स्पिन ऑफ़ पहला इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं होपफुल हूँ और मझले भैया का भी शो आ जाएगा।
हाँ। हाँ।
यस यस
तो वो शो का नाम है शेर खान वो शुक्रवार को उसका पहला एपिसोड। आप बताइए क्या है शो?
हम क्या बताएँ तुम बताओ।
अरे थोड़ा फ़र्स्ट पर्सन अकाउंट।
आ, आज ही का दिन यानी जब आप सुन रहे होंगे तीन ताल तो शेर खां आ चुका होगा। आज यानी मतलब फ्राइडे को छः बजे शेर खां आएगा और
शनिवार को दिन में तीन ताल आएगा और तीन ताल के डिस्क्रिप्शन में आपको शेर खान का लिंक हम दे देंगे ताकि
लिंक भी मिलेगा ताकि
सही बात।
बहुत
ये वो है कि पॉपकॉर्न के साथ लॉलीपॉप फ्री।
और शेर खान में क्या होगा? जंगल के किस्से होंगे अनफिल्टर्ड टाइप के।
हाँ ती, हमारे तीन ताल जो साथी हैं दोस्त हैं।
जंगल के इन, इनके पर्सनल अनुभव के किस्से होंगे ना?
वो भी हाँ हाँ हाँ
हाँ
हाँ
हाँ
उसमें ज्ञान नहीं है।
ज़्यादा वो आपके। हाँ।
मतलब मेरे एक्सपीरियंस हैं लेकिन ज्ञान के साथ।
हम्म। हम्म।
हाँ
फैक्ट्स हैं उसमें कोई ऐसे झूठे लेकिन कहानियाँ हैं जुड़ी हुई।
हम्म।
और तीन तालिए ही अपने मित्र हैं।
हाँ।
हाँ।
प्रोमो इतने कुलदीप ने हमारे चलाए अपने पूरे उस जगह पे ट्विटर पे इंस्टा पे वेबसाइट पे यूट्यूब पे हर जगह पे।
हाँ। हाँ।
ऑलरेडी एक बस बना हुआ है और मुझे यकीन है कि आप सबका प्यार तीन ताल की तरह शेर खां को भी दीजिएगा।
और पसंद ना आए तो माफ़ी चाहूँगा, लेकिन सुधार होते रहेंगे और आपके हिसाब से भी वो जैसे तीन ताल है वैसे ही शेर खां है, कुछ अलग नहीं है। ये था कि तीन ताल दो घंटे तीन घंटे तक जा रहा था, तो सजेशन हुआ कि हाँ कि एक छोटा वर्जन जो अक्सर डिमांड भी लोग करते थे कि खानचा की कहानियाँ, जंगल की कहानी।
हाँ उसका थोड़ा छोटा हाँ। हाँ। उसमें आप बता रहे थे, मैंने देखा कि
तो थोड़ा बैकड्रॉप भी तो दीजिए ना कि कैसे मतलब अचानक से शेर खान का ये हम्म,
नहीं नहीं, ये बहुत साल भर से है, दो साल से है पुरानी।
ये कहानी तो दो साल पुरानी
ये अच्छा हुआ कि ये सवाल मेरे साथ नहीं जाएगा।
एक समय की बात है।
अच्छा हुआ कि ये शुरू हो रहा है, वरना ये सवाल भी मेरे साथ चला जाता।
जब जब खानचा तीन ताल का हिस्सा नहीं थे
हाँ। हाँ।
हाँ,
तब से शेर खान की बात बात में है।
और ये कुलदीप का ही आइडिया था।
हाँ।
हाँ।
शुरू में जब आए तो इन्होंने कहा था कि एक शो आपके साथ करेंगे शेर खां।
हाँ।
तो फिर कुछ वजह से हम काम में बिजी रहते थे, कुलदीप भी बिजी थे।
हाँ।
फिर हुआ तीन ताल में कुछ कुछ किस, किस्से आए, लोगों ने डिमांड किया कि आ, शेर खां मतलब किससे सुनाया जाए।
जंगल के।
तो अब ये हुआ कि तीन ताल बहुत लंबा वैसे ही है और प्लस एक छोटा वर्जन उसमें और डाल दे, तो शेर खां भी बहुत छोटा है, पैंतालीस मिनट एक पचास मिनट का होता है, उसको और कम करेंगे, तीस पैंतीस मिनट का कर देंगे आने वाले वक्त में।
हाँ।
तो एक कहा जाए कि एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है जो तीन ताल में ही जुड़ सकता है चाहे तो, लेकिन तीन ताल का एक अलग रस है, अलग मज़ा है। वो
एक जो एक जो आर्टिस्ट की फैंटेसी होती है ना जैसे समय काल वस्तु परिस्थिति को मिक्स एंड मर्ज कर देना एब्स्ट्रैक्ट आर्ट जैसे आप देखते हैं कि आँख बहुत बड़ा हो गया।
हाँ। हाँ।
मैंने वैसे अगर सपना देखूँ मैं शेर खान का कि वो कैसा दिखेगा विजुअली तो चूँकि उसको खानचा सुना रहे हैं तो हो सकता है उसमें मतलब मैं एक वाइल्ड
हम्म।
वो बहुत अच्छा तुमने सोचा था।
आर्टिस्टिक कल्पना है कि कि मान लें कि एक हिरन है जो साइकिल चला रहा है और उसकी साइकिल पर केरोसिन की टंकी है।
वाह, <laughs> मुझे कोई दे दे जहर।
हाँ और एक भालू है जो धूम्रदंडिका के साथ जो है चिपकते हुए चारकोल वाली सड़क पे चल रहा है ना?
हाँ। हाँ।
तो आपको वो एक कॉकटेल मिलेगा पर्सनल एक्सपीरियंसेस का बंदर पत्ते बांट रहा है तीन पत्ती में है ना?
और बंदर बंदर और बंदर पत्ते बांट रहा है। क्या बात है।
सो वो एक मिलेगा आपको कॉकटेल वो अपन आज मतलब वो आप बताइएगा आपको वैसे तीन ताल से पहले सुनने को मिल जाएगा हम बात इस, इसकी ये कर रहे हैं।
थैंक यू सो much. मिल जाएगा वो जब आप सुन रहे होंगे तो लिंक वहाँ पे भी होगा।
तो तीन ताल के कमेंट में बता दीजिएगा कि शेर खान कैसा लगा।
कैसा लगा? यस, ये भी ज़रूरी है।
हाँ ये भी हाँ।
तो शुरू करते हैं आज का।
शुरू करते हैं आज इस हफ़्ते तो रूस में गए थे प्रधानमंत्री।
हाँ, फिर से उठ चला।
रूस?
न न न न
अभी इटली से आए थे।
नहीं अच्छा है मतलब एक तो रूस के साथ ना मतलब हमारी जो राज कपूर की वजह से भी हमारी चेतनाओं में रूस इस तरह से ठहर गया आके।
हाँ।
आप जैसे मैं तो मुझे तो मैं रशिया के जोक्स बहुत सुनता हूँ। आप रूस जाएँगे तो पहले क्या करेंगे? मतलब सबसे पहले क्या सोचेंगे?
नहीं बता पाएंगे।
नहीं कुछ ड्रिंक्स वगैरह भी होता है।
हमको तो मिलना है।
हाँ, वोडका वहाँ की फेमस है
रशियन वोडका।
हाँ हाँ
हाँ।
ऑफ कोर्स, वहाँ ठंड बहुत पड़ती। तो और क्या सोचे थे हम, नहीं ना नाम लेना चाह रहे थे
हाँ। हाँ।
हम
कि क्यों नाम लें।
रशियन रशियन बोलते ही सब लोग गलत समझ लेते हैं।
वहाँ पे फादर का दम क्या वो पानी मिलेगा ना,
हम्म।
हाँ हाँ।
पीर बाबा तो यहाँ चलते हैं, वहाँ पे फादर का दम क्या पानी अच्छा रहेगा पीना।
में मज़ा आएगा। लेकिन जो सफ़ेद एकदम पानी की तरह दिखता है तो यहाँ पे भी तो हम लोग लेकिन तुम ही रोक लगा देते हो।
तो ये एचआर भी सुनता है ये अभी अप्रेजल का टाइम ये जुलाई का मौसम चल रहा है।
अप्रेजल के टाइम है ये भाई कोई बात नहीं।
मैं मैं नहीं हूँ मेरे को अलग रखो। ये, ये तो
लेकिन उसमें यही एक, एक एडवांटेज पॉइंट उसका यही है कि
ये हाँ ये तो
इनका तो पच्चीस साल का हो गया करियर मेरा तो अभी शुरू हुआ।
ट्रांसपेरेंट है है ना?
हाँ पता हुआ कि
हाँ।
हाँ।
हम हमारे चक्कर में कुलदीप दब गए हमारा तो टाइम हो गया हमारा क्या है झोला उठा के चले जाएँगे बोतल
हाँ।
हाँ हाँ।
भर के बोतल भर के।
सही है। हाँ। वोडका में यही एडवांटेज रहता है कि भाई पता नहीं चलता है ना?
रूस
पर यार मेरे खानदान में शादी होती है तो जब मेरी भी शादी हुई थी तो मैं हर शादी में हम लोग क्या करते हैं पार्टी करते हैं पीर बाबा के दम के पानी चलता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो मैंने अपनी शादी में खुद भी पीर बाबा के दम के पानी पी करके शादी की थी और अभी भी होम टाउन में जाता हूँ तो जो पानी की बोतल आती है उसमें आधा आधा कर देता हूँ वटका वाला रोज़ का पानी जो फादर का।
हम्म।
तो पता ही नहीं चलता। और साथ में इलायची रखिए एक घूंट मारिए हाथ में बोतल है। आजकल तो शादी में गिलास चलता नहीं बात मतलब मग और जग से पानी।
बट इलायची की भी ज़रूरत क्यों है?
ये सब स्वास्थ्य के
अरे यार
वोडका में स्मेल भी नहीं होता ना।
लिए हानिकारक है। टाइम पे बोलने दीजिए नहीं फिर बाद में पीछे से लगाना पड़ता है उसको काट के कि बोले आगे बोले थे आप मुझे एडिट करके लगाना है।
स्वास्थ्य के लिए आने है ना। तो आप क्या है कि हाफ़ लीटर के पानी की बोतल में
हाँ।
हाँ।
क्वार्टर क्वार्टर मिक्स किया और चुप चुप मार रहे हैं लवली लवली बोलते हैं उसको और जैसे कोई बड़े बुज़ुर्ग एक इलायची दबा लिया अस्सलाम वालेकुम <laughs> वालेकुम सलाम आगे बढ़ गए।
हम्म।
हाँ फिर अपना गया अपना एक लगाए फिर कोई आगे फिर इलायची कम से कम तीस चालीस खानी पड़ती है सुबह तक मुँह में इलायची इलायची माँगता है।
हम्म। रूस के रूस रूस रशियन रेडियो है वहाँ पे रेडियो के एक श्रोता ने एक बार फ़ोन किया और रशियन का जो सोशलिस्ट कम्युनिस्ट व्यवस्था है बड़ी चर्चित रही वहाँ।
हम्म।
बड़े बड़े ऐसे व्यक्ति हुए इतिहास के जो विवादित भी रहे कई लोगों ने उनको आइडियल भी माना। तो उनने फ़ोन करके पूछा कि जो हमारी सोशलिस्ट अर्थव्यवस्था है उसकी सबसे स्थायी विशेषता क्या है? तो जवाब मिला कि स्थायित्व की कमी। <laughs> फिर पूछा कि ये बताइए कि कैपिटलिज्म और सोशलिज्म के बीच अंतर क्या है? तो बोला कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी में ह्यूमन ह्यूमन का शोषण करता है और सोशलिस्ट में ठीक उल्टा होता है।
हाँ ह्यूमन या
ह्यूमन ह्यूमन का करता है। फिर पूछा कि कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट बिज़नेस में क्या फ़र्क होता है? तो बोले इसमें ये होता है कि कैपिटलिस्ट बिज़नेस में सब कुछ बेचा जाना है, सोशलिस्ट बिज़नेस में सब कुछ खरीदा जाना है। फिर पूछा कि क्या सिर्फ़ अच्छी सैलरी देने से लोगों का गुजारा संभव है?
हम्म।
बोला कभी हमें पता नहीं, हमने कभी ट्राई नहीं किया। <laughs> सोशलिस्ट व्यवस्था है। फिर पूछा कि अगले इलेक्शन में रिज़ल्ट क्या आ रहा है? बोले कि बहुत श्योर नहीं है क्योंकि पुतिन के ऑफ़िस से रिज़ल्ट की कॉपी दस्तावेज़ चुरा लिए गए हैं।
हम्म।
पेपर लीक नीट।
वैसे मैं तो हम तो यहाँ पे स्टालिन जोक्स मतलब मेरे फेवरेट जोक्स हैं स्टालिन।
इंडिया ही में नहीं होता।
मतलब वो हमने एक बार वो का भी बात की थी कि कि सिर्फ़ दो परसेंट के लिए इतना बखेड़ा खड़ा करने की ज़रूरत क्या थी।
कि क्यों कर देना हाँ।
ऐसे किसी कोई कंट्री वाले जोक्स होते हैं जैसे मुझे ये वाले भी बहुत पसंद हैं कि एक आयरिश व्यक्ति एक ब्रिटिश व्यक्ति और एक अमेरिकन बाद में कुछ क्रिएटिव लोगों ने एक इंडियन भी जोड़ दिया ये चार लोग बार में गए।
हम्म।
सुने ये वाले जोक्स?
सुना हुआ लग रहा है लग रहा है।
फिर वो अपने अपने हाँ अपने अपने बता रहे
फिर कुछ कुछ होते हैं अपने इंटरप्रिटेशन हाँ। तो वही जैसे एक व्यक्ति एक आदमी ने कहा कि मतलब ये अभी की बात है कि साहब मैं जो है मुझे एक कोई कम्युनिस्ट पार्टी का रशिया में जो है वो था। तो बोले कि मैं जो है मुझे मंच माइक दे दीजिए मैं स्टालिन का धन्यवाद करना चाहता हूँ। बोले क्या बोलना चाहते हो? बोले मैं बोलना चाहता हूँ कि उन्होंने जो उनकी वजह से जो है मुझे जो जीवन मिला उसका बहुत धन्यवाद। बोले क्या बात करते हो आप? इतनी उम्र तो है नहीं आपकी आपके पैदा होने से पहले स्टालिन मर गए थे।
निकल गए थे।
बोले मैं इसी चीज़ के लिए धन्यवाद करना।
कि अच्छा वो नहीं है।
हाँ।
हाँ सही।
इस बार हाथरस वाला वाले बाबा की के एक वकील साहब हैं एपी सिंह उनका वीडियो सामने आया। हाथरस वाले बाबा का भी वीडियो सामने आया किसी को पता नहीं है वो कहाँ है अभी तक।
हाँ। वो एपी सिंह काफ़ी फ़ेमस है।
लेकिन मैसेज और वीडियो उनके जारी हो रहे हैं बाबा का पता नहीं चल रहा।
हम्म। हाँ हाँ पता नहीं चल रहा है और एफआईआर में भी नाम नहीं है।
हम्म।
तो मैं लेकिन ये वकील अपी एपी सिंह के बारे में सोच रहा था। ये यार कमाल का वकील ही की ऐसी है ना
बहुत पॉपुलर है बहुत पॉपुलर है।
पॉपुलर नहीं बहुत
निर्भया वाले मामले में जो दोषी थे उनके वकील ये थे जो सारे ऐसे
के टाइम पे हाँ। इनकी टिप्पणियाँ आप सुनोगे।
उल्टी दिशा में बहने के इनको शौक है और देखना
हाँ
हाँ।
अभी
और एक गजब आत्मविश्वास के साथ।
हाँ।
और देखना ये अभी तीन ताल को भी नोटिस भेजेंगे। बिल्कुल आप उल्टी दिशा में बहने के लिए अच्छा कोई रेट वेट नहीं होगा।
हम्म अनअपोलोजेटिक
एकदम अनअपोलोजेटिक है कुछ भी।
इसका कोट देख के ही लग रहा है कि बहुत चिंदी चोर वाला है पंद्रह सौ सत्रह सौ वाला कोट होगा।
हाँ।
<laughs> हाँ और तीन सौ रुपये ज़्यादा इसको कोई देता भी नहीं होगा नोटरी वोटरी बनवाता होगा।
हाँ।
अब तो ज़रूर आएगा नोटिस अभी तक तो मैं सोच रहा था कि
हाँ नहीं सोच रहे इस आदमी को इसलिए देना ज़रूरी कि इसकी कोई वो नहीं है लेकिन आप इतने सारे लोग मर गए और आप उस आदमी को डिफेंड कर रहे हो जिसकी वजह से लोग मरे।
हम्म।
और
बट ये नहीं पता है क्या खानचा इसमें क्या होता है ना कि कई सारे ऐसे वकील हैं ना जो कि ऐसे ही लोगों को डिफेंड करते हैं। आप एपी सिंह को सिर्फ़ आप वो सिंगल आउट मत कीजिए।
और ये तो हाँ।
निर्भया वाले में देखिए।
निर्भया छोड़िए ना एपी सिंह को राम जेठमलानी ने पूरी ज़िंदगी किसको डिफेंड किया?
नहीं और हम्म।
हाँ क्रिमिनल्स को ही हाँ।
वैसे ही लोग किया क्रिमिनल्स को ही किया।
लेकिन इसमें क्या है ना मैं ये कहता हूँ कि हमारे देश का संविधान किसी भी व्यक्ति को प्रथम दृष्टया जो दोषी लग रहा हो उसको भी डिफेंड करने की और वकील देने की आज़ादी देता है इसमें कोई समस्या ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैं तो उस, उससे मुझे कोई इस बात के लिए शिकायत ही नहीं है वो ठीक है आदमी अमेज आँखें चौड़ी कर सकता है यार ये सारे ऐसे केसेस क्यों चुनते हैं?
हम्म। हम्म।
कोई इसमें प्रॉब्लम प्रॉब्लम ये है कि वो बोल क्या रहे हैं।
बोल क्या रहा है? Exactly
उसमें उन्होंने जब ये कहा जब निर्भया के कैरेक्टर पे बातें कही उन्होंने कहा कि उनकी माँ को सोचना चाहिए कि वो रात में क्या कर रही
उन्होंने कहा था
क्या कर रही थी?
थी।
उसने ये कहा कि मेरी बेटी होती तो मैं उसे ज़िंदा जला देता।
जला देता।
जला देता कि मैं
मतलब इस तरह की
किस मानसिकता का
सो
बात है क्या मानसिकता है?
आदमी है? दूसरा गैस छोड़ा गया जिसकी वजह से भगदड़ मरी मची।
हम्म। हम्म।
लोग बेहोश होने लगे किसी के फेफड़े में सांस नहीं पहुँच रहा था।
हम्म।
कोई आ, दूसरा विरोधी पार्टी के लोग आकर के ये सब कर क्या बकवास कर रहे हो यार?
हम्म।
सीधा से उस बाबा को उठाओ जो बाबा का ढाबा वाला हाल हुआ था इसका भी यही कर दो।
वो तो एफआईआर में भी नहीं है।
जितना पॉपुलर वो हुए थे उनका अहंकार आ गया था। अभी मैं गया था पिछले हफ़्ते मालवीय नगर तो बाबा का ढाबा जो बहुत बड़े हो गए थे एक आपने देखा था कितना अहंकार आ गया था उनमें।
हम्म हाँ हाँ।
वापस बैक टू पवेलियन है।
बट सारे भक्तों से बात कीजिए सब वैसी ही बातें करते हैं ना। इनके भक्त भी जो है।
अरे एक औरत ने बोला कि मैं कोरोना में मर गई थी।
बाबा ने चलाया।
मैं ज़िंदा हो गई कि बाबा थे। एक नहीं एक, एक, एक औरत तो रो रही थी उसकी बेटी मरी थी और उसमें कह बाबा का दोष नहीं है।
हाँ।
हाँ।
ये मर गई तो इसकी किस्मत है मतलब कुछ कुछ बकवास।
हाँ हाँ इस वाले में हाथरस में भी कितने बाइट्स हैं।
किस तरीके का किस तरीके का जहरीला इंसान ये बाबा है कि ब्रेन वॉश इस लेवल तक किया है कि साला आई आई सी क्या है I S I S ना कर पाए।
हम्म।
अब हाँ आने दो देख ले।
अब आएगा नोटिस।
कौन है ये लोग?
<laughs> कहाँ से आते हैं?
कहाँ से आते हैं ये लोग?
अरे तीन तालियाँ हैं तीन ताल से आते हैं सीधा सीधा हिसाब है।
एक लेकिन मतलब ऐसे त्रासद भरे जीवन में ठंडी फुहार आती है जब मैं तेज प्रताप यादव को देखता हूँ कि
हाँ
हाय हाय।
शिवलिंग से लिपटे हुए हैं और भंग स्नान कर रहे हैं।
भाँग
हाँ।
मतलब यार नहीं वो तो महादेव को अर्पित है ना।
बहुत बुरा लगा। वेस्टेज ऑफ़ भाँग। महादेव को अर्पित है तो उस कायदे से महादेव भी डालो हम ले लेंगे।
लेकिन उन्होंने भगवान बदल दिया।
और तेज पर
हाँ, वो साथ में हो गए।
पहले वो कृष्ण पहले वो कृष्ण के थे
लपटा हुआ था।
नहीं वो दोनों हाँ दोनों हाँ
पहले वो कृष्ण के भक्त थे।
कृष्ण कहते मेरे ये मानना है तुम महादेव पे चढ़ाते
कृष्ण के मुरली हाँ।
हाँ।
हम ग्रहण कर लेते। एक वो हैंडपंप वाला वीडियो देखे जिसको हम ज़िक्र नहीं कर सकते।
लेकिन हमने इतना भाँग चढ़ाया गया मैं सोच रहा था वो शब्द मैंने आप ही से ले लिया है आप मैं यूज़ करता हूँ कि वो इतना भाँग चढ़ाया गया कि चढ़ाया चढ़ाया शिव जी के साथ तेज प्रताप भी मत आ गए।
बता गए।
आखिरी वाले में ना कि अबे और है क्या? एक दो बाल्टी की बात हुई थी यार सत्रह बाल्टी डाल चुके हो।
हाँ। अच्छा जो जो डॉन जॉन डाल रहा है ऐसे कलश है घड़ा घटाक
और यार उसका भी गजब प्रैक्टिस है नहीं पुजारी जी जो हैं
हाँ।
हटाओ घटाक हाँ हाँ।
जो जिस तरह से रोल मुझे एक आध बार लगा लोटा ना गिरा दे सर पे।
हाँ अच्छा अब मानो इसमें कि वो जो चढ़ा रहा है वो भाँग चढ़ा हुआ है उस पर और एक दो तीन और गुस्सा लगा क्या खींच के मार दे सर पे तेज प्रताप को सारा तेजा ही बाहर आ जाएगा।
हैवी था वो लोटा।
लेकिन वो अपने अभी बीच में उसने पायलट की सेना तैयार की थी।
हम्म।
वो रोज नए नए अतरंगी रंग में अतरंगी
हाँ हाँ।
मैं तो
कामों करते हैं।
वो वो तो फ़िल्म भी बनाने
समर्थक हूँ।
और क्या यार ज़िंदगी मज़ा लो।
वाले थे।
हाँ।
नहीं समर्थक तो होना चाहिए ऐसे उर्फी जावेद तेज तेज प्रताप इस तरह के लोग को
हाँ। हाँ सब देखो थोड़ा सा कलर बना रहता है और
और उसके जो फॉलोअर है बहुत तगड़े हैं भाई साहब।
बिल्कुल हाँ। हाँ हाँ।
तेजू भैया के जो भक्त
नहीं
हाँ हाँ।
हैं
मैं भी फॉलोअर हूँ उनका।
भैया में भैया तेजू भैया।
तेजू भैया।
हाँ और मैं उनकी रील्स देखता हूँ।
आपने ही सोशल मीडिया को पेल दिया रैली में। <laughs> इधर उधर सब गिरा के तोड़ देंगे।
खदेड़िए भाजपा वाले।
अपनी ही रेल मारे पड़ा है।
और थोड़ा संयमित से रहिए।
हाँ
हाँ।
हम्म।
अपने ही सोचो कि एक उड़ रहा है ना तोड़ देंगे। सब बताए कि अपने हैं अपने ही ब्रांडिंग के लिए उसको यूज़ करना था।
हाँ।
तो खैर तेजू भैया हैं कुछ भी कर सकते हैं।
अरे मस्त आदमी है यार ठीक आदमी है।
मस्त है ना मस्त है।
हाँ फ़िल्म भी बनाने वाला था अपना उसका नाम भी रखा था रुद्रा।
हाँ। वाह।
उसका टीजर भी निकाला था।
हम्म।
पता नहीं देखा है कि नहीं देखा आपने।
नहीं मुझे याद है मेरे ख्याल 2008-10 की बात थी।
टीजर उसने निकाला था। नहीं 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 अभी रिसेंटली 2016-17 में
2008-10 में इसने अपना वीडियो लॉन्च किया था और एक बार और ये साइकिल यात्रा लेके निकले थे और खुदे फेंका गए थे।
साइकिल यात्रा गिर गया था।
आई थिंक वो लवली लवली लगा करके टाइट रहता है मामला उनका
होता है। हाँ।
नहीं।
हमेशा।
अरे वो जनसभा भी करता था अपना, जैसे नीतीश कुमार करते थे ना सीएम हाउस में, उस तरह से वो अपना भी करता था।
लिख के ले जाओ।
दरबार।
और बहुत दरबार, जन
जनसभा करते हैं
हम्म।
जनता दरबार।
उसके अलावा मैंने देखा है कि पच्चीस तीस आदमी जुटा लेंगे और टाइक्वांडो और बॉक्सिंग की ट्रेनिंग भी देते हैं
हम्म।
करते हैं हाँ। जैसा हाँ।
सेल्फ डिफेंस के लिए। फिर उस दिन पायलट बना दिए सबको जय हिंद।
हाँ।
जैसे लग रहा राफेल उड़ाना है सब वही जिप्सी और मैं बुलेरो चला रहे होंगे लेकिन कमांडो ए सॉरी पायलट की
हम्म। हम्म।
हाँ।
तरह तैयार करके रख दिया।
वो नीतीश आपने ज़िक्र किया मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का इस हफ़्ते एक और वीडियो आया और दिन ब दिन जैसे उनकी उम्र
जनता।
निखरते जा रहे हैं वो निखरते जा रहे हैं।
बढ़ रही है हाँ उसमें उनमें भी एक मनोरंजक तत्व बढ़ रहा है।
हाँ।
हाँ
तो उन्होंने कहा कि पैर छू लें आपके।
हाँ।
हाँ कोई डीएम या कोई तो है ना आईएएस ऑफिसर थे हाँ।
यहाँ किसी अधिकारी को उन्होंने कह दिया कि वो एक थोड़ा सा जो बाइडन-तत्व आ रहा है उनके अंदर नहीं?
<laughs> पिछले एक साल में तो देखा है बहुत कुछ आ रहा है।
नहीं नहीं उसमें निखर रहे हैं वो अब खिल गए हैं
हाँ।
वो लास्ट ईयर उन्होंने जो सबको सरप्राइज़ किया ना वो असेंबली में जो स्टेटमेंट दे दिया था लड़कियों वाले पे वो
एकदम।
हाँ
थोड़ा
हाँ वो तो बहुत ही गंदा
हाँ।
ज़्यादा वो हाँ उसके बाद
था।
हाँ मतलब थोड़ा टू
लगा कि
कंट्रोल करना चाहिए।
डायरेक्ट हो गया वो
वाकई में हाँ जो
हाँ लेकिन
हम्म।
बाइडन टाइप होगा
मुझे बेस्ट लगा था जब उन्होंने धीरे से साहिब का हाथ पकड़ा और देखा कि दिए हैं।
हाथ पकड़।
हम्म।
<laughs> तो साहब को भी लगा होगा कि आज बेटा तुम्हारी ज़रूरत नहीं रहती ना।
हाँ।
माँ कसम यही हाथ <laughs> राजकुमार वाले अंदाज में खींच देते हैं हम तुम पे।
हाँ।
तो खानचा तो क्रिकेट नहीं फॉलो करते हैं
हाँ
बकवास है।
तीन पत्ती फॉलो करते हैं।
कहा खा कांचा तीन पत्ती ज़्यादा फॉलो करते हैं।
पर आप तो फॉलो करते हैं और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद विदाई विदाई हो गया है राहुल द्रविड़ का और अब Gautam गंभीर आ गए हैं।
हाँ। थोड़ा बहुत। हाँ। Gautam भैया आ गए।
लोग चर्चा कर रहे हैं कि अब गौतम गंभीर विराट कोहली एक साथ
हाँ। हाँ।
जब ये सब बात खत्म कर हमको बता देना हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है।
खेलेंगे मज़ा आएगा। हाँ। <laughs> अब मज़ा आएगा प्ले अभिषेक शर्मा की बैटिंग देखे आप?
अब जिम्बाब्वे वाला ना सु, देखा नहीं सुना।
हाँ। जिम्बाब्वे वाले को क्या लाइट लेते हैं थोड़ा?
हाँ। <laughs> जिम्बाब्वे का मैच क्या देखे?
यार किसी को बोलो कि एक T twenty batter T twenty में सेंचुरी मार दिया देखे
मैं सुन ही नहीं
हाँ
आप?
रहा हूँ।
कह रहे हो हाँ जिम्बाब्वे वाला ना।
हाँ। <laughs> वही है नहीं अब क्रिकेट को गंभीरता से लिया जाएगा है ना?
हाँ हाँ।
गंभीर बाबू आ गए हैं तो सबको गंभीर भी कर देंगे।
लेकिन जो भी है मतलब वो राजनीति।
क्रिकेट को गंभीरता से नहीं लेना चाहिए क्योंकि क्रिकेट जो है एक गंभीर समस्या है।
हम्म
हम्म।
हम्म
समस्या भी हो सकती है।
इकबाल इकबाल मूवी में एक चचा थे ना जिनका बेटा की इकबाल था वो ऐसे ही बात करते थे।
इसका कोई व्यवहार नहीं रह गया।
<laughs> वो उसकी थी ना तलपड़े की मूवी।
इकबाल के बा इकबाल के बाबूजी आप ही की तरह शेर पड़े।
श्रेय स्थल पड़े।
हाँ।
Gautam गंभीर का मतलब ऐसे मतलब राजनीति में उनका करियर एक तरह से नाकाम रहा मतलब पार्शियली सक्सेसफुल रहा
बाबूजी। हाँ। हाँ।
हम्म।
सांसद वो रहे बट और
हाँ।
लेकिन उन्होंने सांसदी वाले टाइम पे एक अच्छा काम किया था एक रुपए में खाना खिलाने वाला जो
बड़े
खाना खिला दिया था
हम्म
बा, बाद में
हाँ।
हाँ।
बंद हो गया। मुझे लगता है उन्होंने
दो तीन चीज़ें आई थिंक ट्रांसजेंडर्स के लिए भी उन्होंने कुछ किया था वो
हाँ पर ये जो उनका कोचिंग वाला करियर है ये बहुत सक्सेसफुल रहा है आईपीएल में देखिए तो है ना?
हम्म। इस बार से आईपीएल के बाद से केकेआर को जिता दिया ना ट्रॉफी इसलिए आगे रेस में वही थे कि भाई चलो गंभीर बाबू को ही दिया जाए।
हाँ तो वो एक बड़ा एक बद हाँ हाँ।
लेकिन वही है कि इनके आने से डर भी लग रहा है कि ड्रेसिंग रूम का माहौल कैसा होगा।
माहौल वो एक चीज़ है क्योंकि थोड़े से इन्होंने शॉर्ट टेम्पर्ड होने के लक्षण दिखाए हैं।
दो शॉर्ट टेम्पर्ड है अग्रेसिव और उसमें भी विराट कोहली जब ड्रेसिंग रूम का हिस्सा है सब लोग कह रहे हैं कि विराट कोहली क्या पता संन्यास न गंभीर के आने से।
हम्म हम्म।
ऐसा होगा नहीं।
नहीं हालाँकि अब तो मामला हाँ समझौता पैचअप।
हाँ। दो दिल्ली वाले हैं ना दो दिल्ली वाले।
हम्म तो अपना बना लेते हो यार भाई।
हाँ।
आज किन किन विषयों में बात करेंगे? मझले भैया आए हैं तो हम थोड़ी सिनेमा पे तो चर्चा करेंगे ही। उसमें भी एक ख़ास फ़िल्म पे बात करेंगे। पहले तो मिर्ज़ापुर से बातचीत शुरू होगी सीरीज़ और उस बहाने उत्तर प्रदेश और बिहार के पिक्चराइजेशन पर।
हाँ भाई मिर्ज़ापुर।
और उससे एक फ़िल्म की बात करेंगे जिसका टाइटल अपने आप में एक बिंब है उसका नाम है देवदास।
हम्म।
वाह
हम्म।
और जिसके डायलॉग्स के और गीतों के बड़े चर्चे हैं और खानचा ने वो फ़िल्म न देखी है बल्कि जी है।
वंडरफुल। सही कहा।
देवदास आज हम लोग इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि आज के डेट वो रिलीज़ भी हुई थी बारह जुलाई को।
हाँ रिलीज़ हुई थी उसके कितने साल हो रहे हैं? दो हज़ार
2002 में थी ना तो
तीन।
हाँ हाँ
22 साल हो गए। 22 साल हो गए।
दो हज़ार दो तीन तीन।
नहीं दो दो दो।
हाँ
मैं स्टार न्यूज़ में होता था तब जो एबीपी न्यूज़ के नाम से जाना जाता है।
2002 में। हाँ।
मेरा कॉलर ट्यून होता था।
हम्म,
बाबूजी ने कहा
कौन सा?
<laughs> ये छोड़ दो वो
कसम से तब आता था रिंग कॉलर ट्यून होता था
हाँ।
हम्म।
वही लगा हुआ था।
हम्म, देवदास उस साल की सबसे बड़ी वो थी।
और वो करीब दो तीन साल मेरा बना रहा। एक दिन आएगा।
उस साल की सबसे बड़ी हिट थी।
देवदास और उसके अलग अलग एडेप्टेशन सब पे बात करेंगे
हाँ हाँ।
हाँ।
डायलॉग्स पे और उसका क्या असर लोगों के जीवन में उस समय रहा और देवदास होने के साथ जो प्रेमी होने का रोमांटिसिज्म है या
भयानक।
हाँ।
नाकाम प्रेमी होने का जो रोमांटिसिज्म है वो आता है और वो रहता है ठहरता है उस पर बात करेंगे।
लेकिन सबको चंद्रमुखी नहीं मिलती है।
हाँ। और फिर बिजार खबरों में
अपनी बात काहे कर रहे हो? कहीं को मिलती है अपनी बात मत कहिए आप पब्लिक प्लेस पे।
हाँ मैं भूल गया कौन बैठा है साथ में साथ में कौन बैठा है।
नहीं सुन लेंगी। हाँ सुन लेंगे फिर हो जाएगा। देवदास तो नहीं बनेंगे। पंकज उधास ज़रूर बना देगी वो।
तीन ताल के रिकॉर्डिंग स्टूडियो का पारो बढ़ता हुआ
<laughs> क्योंकि आज ताऊ नहीं है ना। ताऊ जब रहते हैं तो क्या है ना कि इनफैक्ट मैं जब ताऊ बोलते हैं तो मेरा सुनना मुझे ज़्यादा पसंद आता है
पारो शांत रहता है।
Exactly हाँ।
बोलने की बजाय। क्योंकि मैं बाकी लोग भी देखते हैं तो जो लाइव जैसे देखने का मज़ा है ना वो ताऊ के साथ जब मैं बैठता हूँ ताऊ जब बोलते हैं तो मुझे तब मज़ा आता है कि मैं लाइव देख रहा हूँ।
हाँ। हाँ एक बार कोई कमेंट में बोला मंझले भैया कुछ बोलते नहीं है यार ताऊ बैठे हुए तो उनको सुनते सुनते हम क्या बोले?
क्या बोलें? कुलदीप होते हैं ताऊ होते हैं तब लगता है कि यार कुलदीप जब ख़त पढ़ते हैं तब लगता है कि I wish कि मैं भी इतनी साफ़ सुथरी हिंदी और ज़ुबान मेरी होती।
हाँ। हाँ। एग्जैक्टली मैं नहीं बोला था भाई इतना अच्छा।
मेरा दिल साफ़ है लेकिन तुम्हारी तरह ज़ुबान नहीं।
<laughs> बिजार खबरों में एक खबर है कि एक कवि हैं उनको digital arrest कर लिया गया चूना लगा दिया स्कैमस्टर्स ने नकली सीबीआई अधिकारी बन करके उनसे पैसा वैसा मांगा गया और उनसे शेर भी सुन मतलब कविता भी सुनवाई कुछ कुछ और बांसुरी भी बजवाई।
बाप
और फिर दूसरी बिजार खबर है उत्तर प्रदेश के संभल से जहाँ एक मास्टर साहब जो है कैंडी क्रश खेलने की वजह से।
डीएम साहब पकड़ लिए।
हाँ सर मतलब उस पर तो थोड़ा अजीब तो खैर आगे बात।
हाँ, उनका भी कैंडी क्रश कर दिए होंगे वो।
हाँ। फिर तीन तालियों प्राणों से प्रिय तीन तालियों की चिट्ठियाँ हैं।
यस यस।
मिर्ज़ापुर देखी? जैसे
मिर्जापुर रहे हैं हम। <laughs> देखे नहीं है।
मिर्जापुर तीन साल रहे हैं हम।
हाँ।
और जिस तरीके से मिर्जापुर को दिखाया गया मिर्जापुर बिल्कुल वैसा नहीं है। वहाँ गोली मारने के पैसे नहीं है लोगों के पास। <laughs> और यहाँ इतनी गोली दागे हैं सब हिला के रख दिए हैं।
हाँ।
और मिर्जापुर कभी पूर्वांचल की गद्दी के तौर पे कोई मान ही नहीं सकता।
अबे मिर्जापुर वो पैसे
हाँ।
गोरख हाँ।
नहीं है। आप मिर्जापुर जाएँगे।
सीधे साधे लोगों का शहर है।
नहीं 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 सीधे साधे।
वहाँ बस उसमें बस एक ही चीज़ है कि कालीन वहाँ बिकती है और कुछ नहीं सही
हाँ बस।
अरे अब वो नहीं बिकता है कालीन का धंधा चौपट।
है। चौपट हो गया होगा लेकिन कालीन
भदोही चला गया।
बदौइयों चौपट हो गया।
फ़ेमस है वहाँ का इस वजह से।
कुछ नहीं है। बॉस मिर्जापुर से बड़ा मनहूस शहर मैंने अपनी कसम नहीं देखा।
हम्म।
कोई रौनक ही नहीं है। हर शहर की एक चाम होती है बनारस फुल ऑफ़ एनर्जी।
मैं बोल तो रहा हूँ वहाँ सिर्फ़ कालीन के ही वजह से है।
नहीं रोड से गुजरोगे ना एक आदमी बैठा है अच्छा मिर्जापुर बनारस इलाहाबाद ये सटे हुए हैं।
हाँ वो बीच में पड़ जाता है।
हम्म।
तो इलाहाबाद में तमीज़ के लोग मिल जाते हैं थोड़े। बनारस में चाहिए हैं लेकिन मस्त टाइप के गाली वाली बगले विद्वान भी हैं।
थोड़े विद्वान भी है विद्वान भी है।
मिर्जापुर में आ, मैं तीन साल वहाँ पे रहा हूँ रुखड़ घाट जगह है वहाँ पे कॉलोनी थी वहीं पे मैं रहता था। तीन साल में खैर और मेरे एक चाचा मतलब मेरे दादा ने तीन शादी करी थी तो एक दादी मेरी मिर्ज़ापुर की थी। और
ये कौन से आप मतलब किस उम्र के रहे होंगे जब रहे हैं?
मेरे ख्याल से मैं बानवे इक्यानवे की बात कर रहा हूँ।
अच्छा ठीक।
ये वो टाइम था जब देखो देखो कुलदीप क्या बात है।
मेरे जन्म के लगभग के आसपास के नाइन्टी वन।
तो वहाँ पे पक्की सड़क एक है पक्की घाट। तो पक्की घाट पे आप जाएँगे वही एक जगह थोड़ी ठीक ठाक है चौराहा है बरगद का पेड़ है नीचे एक टोस्ट बेचता है मलाई लगा करके चाय अच्छी है और वहीं से उतरेंगे गंगा आ जाता है।
हम्म।
फिर आगे जब आप जाते हैं पुल से चढ़ते हैं तो चिल्हे एक जगह है चिल्हे।
हम्म।
विंध्याचल भी तो बगल में ही है ना उसके।
विंध्याचल मैं साइकिल से जाता था
वही है हाँ हम्म।
हाँ।
तो विंध्याचल में दर्शन करता था और उससे पहले अगर आप जा रहे हैं मिर्जापुर से टूवर्ड्स विंध्याचल तो पहले कंतित शरीफ एक आता है कंतित बाबा का मज़ार जो बहुत फ़ेमस है।
हाँ।
तो हर थर्सडे को वहाँ पे या फ्राइडे को जाना होता था। तो मेरे पास हीरो इम्पैक्ट साइकिल होती थी।
<laughs> मस्त साइकिल था यार पतला।
और वहाँ से विंध्याचल मेरे ख्याल से तेरह चौदह किलोमीटर था। ज़्यादा बल्कि सत्रह अठारह किलोमीटर मैं साइकिल से जाता था। तो विंध्याचल दर्शन करता था फिर आता था कंतित बाबा के यहाँ वहाँ पे उनको माथा टेकता था मतलब वहाँ पे अपना जो भी था। और वहाँ ना तब पकौड़ी मिलती थी मुँह में पानी आ गया। और तब सस्ता ज़माना होता था। पकौड़ी जैसे वहाँ पे हम खाते थे और पाँच रुपये में इतना मिलता था कि घर भी ले आते थे।
हम्म।
और वहाँ अच्छा एक और किस्सा समझ में आया जब वहाँ से आप आते थे कंतित शरीफ होते हुए रुखड़ घाट से पहले एक नाला था बहुत पुराना मतलब ब्रिटिश टाइम से पहले का। वहाँ ऐसे दो शेर टाइप से बने हुए थे पुलिया होती है ना नाले होते हैं तो पुलिया होती है छोटी सी पंद्रह फीट का एक वो ऐसे निकला रहता है जिसके नीचे से पाइप जा रहे होते हैं नाले बह रहे होते हैं।
हाँ उसके दोनों तरफ़ बने होते हैं। हम्म।
बहुत ही गंदा शहर भी I am sorry है तो है। तो वहाँ दो ऐसे शेर टाइप के बने जिनमें कोई पानी वानी निकले सड़े गले ऐसे ही थे पीतल और लोहे के लगते थे। बाद में चला वो सोने, सोने के निकले।
पता नहीं चालीस मन या तीस मन का सोना था। ये भी मैं तुमको पाँच छः साल पहले की बात बता रहा हूँ। वो निकला तो सोना निकला वहाँ का।
हम्म।
हम्म। चुनार में किला भी तो किला है वो।
चुनार का किला है और चंद्रकांता की कहानी वगैरह सब वहीं से आते हैं।
हम्म।
चुनार थोड़ा आगे होता है मिर्ज़ापुर से।
हम्म।
अब आते हैं मिर्ज़ापुर सीरीज़ पे।
चुनारगढ़।
कालीन भैया कुछ नहीं है,
हाँ भाई नहीं है फिक्शनल है।
कट्टा मारे दाएं दाएं। अरे मिर्जापुर में खाने के पैसा नहीं है भाई, गोली इतना उड़ाई दी आप, ठीक है।
हम्म।
और पूर्वांचल में कभी भी मिर्जापुर का किसी भी तरह का कोई योगदान नहीं है।
हाँ।
मिर्जापुर में एक जमाने में कालीन का काम हुआ करता था, हुआ करता। राजनाथ जी वहीं पे
हम्म पढ़ाते
हाँ।
टीचर थे शायद,
थे जी।
हाँ।
बिन्नानी कॉलेज वहाँ पे है और वो था, बल्कि आशुतोष जो अपने आप वाले नेता हैं वो भी बिन्नानी से पढ़े हुए हैं।
जी। अच्छा।
हाँ, तो बिन्नानी वाले कॉलेज के गुंडई होती थी वहाँ पे अच्छी वाली। तो मैं क्या एक दो बार पार्ट उसमें बना हूँ क्योंकि हमें शौक रहा है। तो
जैसे नाटक का मंचन होता है ना मैं भी उसका हिस्सा रहा।
तो वहाँ का एक किस्सा याद आया। हमारे एक दोस्त है नहीं, अरे गुड्डू पंडित मेरी ज़िंदगी में छोड़ो यार, मत कुरे दो उस चीज़ को।
ये गुड्डू पंडित है। हाँ।
तो मिर्ज़ापुर का किस्सा ये है कि हमारे एक दोस्त हैं नीरज उपाध्याय, तो अभी वो लखनऊ में हैं और मजिस्ट्रेट हैं वो, और उपाध्याय जी उनके फादर जो होते थे। और तो नीरज की बहन मतलब मेरी बहन हुई, शादी थी। चिल्हे मिर्ज़ापुर के गंगा पार के तरफ पड़ता है उस पार। तो शादी में हम लोग गए, बोले बहन की शादी तो हफ्ते भर पहले हम लोग गए थे, तो कोहड़ा लाना है, ये लाना है। उपाध्याय जी तो शाकाहारी शादी थी, तो सोने की व्यवस्था जो थी उनके घर बहुत पुरानी हवेली टाइप की थी। तो जितने लोग बाहर से हम लोग दुद्धी से जो लोग गए थे, तो छविंदर जायसवाल थे, मैं था, और भी कई लोग थे जान पहचान के, चाचा हमारे थे। तो छत पे सोने की व्यवस्था कर दी गई। बढ़िया गंगा किनारे क्या हवा चलती है, मज़ा आता है गुरु। तो सब लोग बनियान, गांव में देखो ना, हम लोग जैसे बनियान पहनो अंदर, टी शर्ट ऊपर और शर्ट बाहर है, तो बनियान क्या है, तुम पहने हो? तो हाँ, गांव में बनियान हम नहीं पहने हैं, हम भी नहीं पहने हैं, ये भी नहीं पहने,
बनियान सब लोग पहनते हैं क्या बात कर रहे हैं आप क्यों नहीं पहने हैं?
नहीं।
हम पहने हैं।
तीन तीन ठो, तीन तीन ठो।
हम बोल दिए तो कह रहे कि नहीं? वो तो रिकॉर्ड के लिए चलो। हाँ
हाँ।
चलो खैर, तो गांव में बनियान कंपलसरी होता है, वरना बहुत बुरा मानते हैं वहाँ पे कि सब झलक रहा है।
हाँ।
तो बनियान पहन के लोग सोते हैं। तो छत पे थे तो शेड तो था नहीं, दीवार में ऐसे कील गड़ा था, सब लोग अपना अपना शर्ट टांग दिए। हम नहीं टांगे थे, हम टी शर्ट शायद पहने थे। सबको नींद आ रहा था, हमको नहीं आ रहा था, क्या कि हमको याद आ रहा था किसी का,
हम्म हम्म
और मन में गाना भी चल रहा था कि जो तुमसे जुदा होके मुझे दूर जाना है, इस सब तरह गाने मन में।
हम्म।
मैं अपने जागे पड़ा हूँ, तारे देख रहा हूँ, ये हवा चली तो हवा तेज चलनी शुरू हुई, तो मेरी निगाह गई सबके शर्ट पे, क्योंकि उड़े उड़े कर रहा था, और हवा तेज हुई, उड़ गया। ठीक, सुबह सब लोग उठे कि अरे शर्ट कहाँ है, शर्ट कहाँ है, तो सब वहाँ फिकाए पड़ा है गंगा किनारे। तो हमके रात में हम देखे तो उड़ते हुए, तो सब बोले रोके का नहीं, हमके मान लो हम उठ के शर्ट सही कर रहे होते और कोई सोचता कि साला चोरी करने के जेबा में से पैसा मार रहा है तो बदनाम ना हो जाते, तो उड़ने दिए। <laughs> ठीक, रुक्कड़ घाट में जहाँ हम रहते थे उसके पीछे गंगा दिखती थी और शमशान घाट भी था।
तो मैं और मेरा भाई सुहेल, आरिफ, हम तीनों लोग एक कमरे में थे। लाइट आती जाती रहती थी तो लाइट गई हुई थी। रात को तीन बजे आरिफ जो है बहुत फट्टू है हमारे भाई, उसने कहा यार
बहुत यार अभिधा में कहते हैं नहीं कोई लक्षणा व्यंजन घुमा के कहना ही नहीं है।
नहीं सीधा बोलो, इतना घुमा के काहे को फुटेज खाना। तो उसको गुरु हाँ यार चिता जल रहा है यहाँ तक मैं कह रहा है। सुहेल को भी उठाया गया, गब्बू नाम है, हम भी उठा, हम हाँ यार ये साला चीता का महक आ रहा है, भूत शैतान सब दिमाग चलने लगता है। तो लाइट आ गई थी, लाइट जला गया तो प्रेस ऑन था और उसी के ऊपर शर्ट रखा था, एक्चुअली वो शर्ट जल रहा था, तो बच गए, नपा जाते उस दिन।
हम्म।
फिर उस टाइम में मिर्ज़ापुर मेरे टाइम में एक स्कीम आई थी कि आप, आप तुम्हें पता होगा कि एक स्कूटर आप खरीदेंगे, चार लोगों को भेजेंगे, हाँ कुछ वैसा
हम्म हम्म हम्म, वो वो चलता
नेटवर्क
था।
था।
मार्केटिंग।
हाँ हाँ शुरू हुआ तो वही ज़माना था वो।
हाँ उसी टाइप का तब शुरू हुआ था।
तब टीवी, तो टीवी नहीं था, हम टीवी जहाँ पे लेना था उसने कहा आप छः आदमी को टीवी बेचवा दीजिए, एक टीवी आपका। सत्रह अठारह दिन लगा था टीवी लाने में। तो एक तो नौवा को थमाए थे जिसके यहाँ बाल बनवाते थे, एक कसाई था उसको थमवाए थे, तो करके ऐसे वैसे टीवी हमको एक तो फ्री में मिला था उस ज़माने में।
बढ़िया।
अब बाकी मिर्ज़ापुर में अगर आप जाएंगे तो कुछ,
वो वाटरफॉल भी है ना जहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण साजिश होती है।
हाँ वहाँ
सेटिंग होती है मुरारी क्या नाम है उनका? सीएम का नाम माधुरी और
माधुरी माधुरी और कालीन
सिरसी विंडम,
कालीन भैया के बीच।
भैया की।
सिरसी विंडम फाल बोलते हैं उसको,
हम्म।
बट वो वहीं शूट किया है क्या?
विंडम फाल उस जगह का नाम
वहीं का ही होगा।
वहीं का है।
पता नहीं।
अभी हम पूरा देखे नहीं है तीसरा वाला सीजन,
हाँ।
हम्म।
लेकिन इलाका थोड़ा सा है वहीं का। बाकी जो ऑफिस वगैरह दिखाया है, गाड़ियाँ जा रही है, वैसा मिर्ज़ापुर में बिल्कुल नहीं
हम्म।
नहीं नहीं बहुत अभी तो कंजस्टेड जगह है ऐसा
है, वो कहीं और शूट हुआ,
हम्म।
तो वो दिखा रहे हैं पता नहीं ऐसा क्या।
कंजेस्टेड है।
कोठी वोठी तो सब बाहर ही होगा।
वहाँ पुरानी कोठियाँ हैं, वहाँ पे पुरानी कोठियाँ बहुत हैं।
हाँ वो सब बाहर का है यार वो सब वो सब कोठियों में बहुत शूटिंग हुई है ऐसा नहीं है कि
हम्म।
नहीं नहीं मिर्ज़ापुर में पुराने घर ही हैं क्योंकि नए बनाने के पैसे नहीं हैं।
मिर्जापुर के लिए स्पेशल है वो। हाँ।
हम्म।
ठीक है। दूसरा आ, जो आप कह रहे हैं फाल, बिंडम फाल उसको बोलते हैं, खूबसूरत जगह है।
हम्म।
कई बार पिकनिक जब करने जाते हैं न्यू ईयर पे मैक्सिमम लोग जाते हैं और बहुत लोग मरते भी हैं।
हम्म।
हम्म।
अब तो अब तो और मर रहे होंगे मेरे ख्याल से सेल्फी वाले चक्कर में। उस ज़माने में सेल्फी कैमरा होते नहीं थे, मतलब मोबाइल नहीं होते थे, तब भी लोग जाके अंदर घुसे, चूँकि वो पहाड़ी नदियों से पानी आता है। अभी जैसे गर्मी में आप जाएंगे सूखा होगा, अब बारिश जैसे आ जाएगी तो शुरू हो जाएगा, फॉल हमेशा नहीं गिरता रहता है।
हम्म। हम्म।
मतलब पहले झरझरा गर्मी में जाएंगे तो आपको कहीं जैसे कोई मूत रहा हो उस तरीके पानी निकल रहा होता है, सूखा रहता है।
हम्म। सूखा रहता है।
तो वो स्थिति वहाँ की होती है। खूबसूरत इलाका। हाँ वहाँ पे मड़िहान एक जगह है मिर्ज़ापुर से करीब बीस बाईस किलोमीटर टूवर्ड्स सोनभद्र जब आप जाते हैं
मड़ियान है ना? हम्म। हम्म।
हम्म।
तो घाटी ऐसे चढ़ते हैं, फिर ढलान आता है, मड़िहान आता है। वहाँ के गुलाब जामुन, आहा हा, काले वाले, इतने बड़े साइज के।
बट सोनभद्र सुंदर जगह है।
अब सोनभद्र, अरे यार वहाँ मैं दुद्धी जाके देखी, दुद्धी से खूबसूरत कुछ नहीं है महाराज।
सोन खूबसूरत।
कुलदीप घूम के आए पूरा।
ड्राइव करने में बहुत मज़ा आता हूँ।
हाँ नहीं ड्राइव करना हाँ।
परसों कोई हमें मैसेज किया यार कि खांचा आप दुद्धी से आते हैं, हम कौन से आते हैं, कौन?
हम्म। हम्म।
और उसने मेंशन किया कि कुलदीप भाई भी आए थे सारा कवर करने और सोनभद्र को कभी तवज्जो नहीं दिया गया।
अच्छा।
सोनभद्र भाई सोनभद्र यूपी का सबसे ज़्यादा राजस्व देने वाला
सोन हम्म।
हम्म।
डिस्ट्रिक्ट है मतलब जिला है।
अच्छा ऐसा?
मेरा पहला इंट्रोडक्शन हुआ था उस वहाँ पे शूटिंग हुई थी बं, बं, बंटी
खनन से।
हम्म।
और बबली की शूटिंग हुई थी ना वहाँ पे इसलिए।
यस वहीं पे चौपन पुल पे हुआ है।
हम्म।
हाँ वहाँ पे वो बड़ा खूबसूरत दिखाया था मुझे भी नहीं पता था कि यूपी में ऐसा कोई खूबसूरत जगह है।
धड़क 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 धुआँ उठाए रे वो चौपन पुल पे है।
यस यही वाला। हाँ।
हमारे यहाँ पे ऊपर एक मार्केटिंग टीम है।
रेणुकूट कट पड़ता है ना कोई रेणुकूट उसके आसपास ही
हाँ।
रेणुकूट में पूरी फैक्ट्री है हिंडाल्को फैक्ट्री है बिरला की बहुत बड़ी।
है। हाँ। हम्म।
सीमेंट फैक्ट्री सारी वहीं पे है ज़्यादातर डाला में।
हाँ। सबको पता है रेणुकूट हाथी नाला और नदी वो लहुआ नदी।
दुद्धी लहुआ नदी यार खेमा लहुआ क्या क्या नदी है।
हम्म। इस बार वाले मिर्ज़ापुर में एक वीडियो वायरल हो रहा है बहुत जिसमें एक कवि हैं तो वो एक घटिया अश्लील सी शायरी सुनाते हैं वो लेकिन उसमें उनको वो शायरी सुनाने से पहले जो कैरेक्टर टोकता है
कवि है हाँ। इस वही तो मैं कह रहा था कवि।
हम्म
हम्म।
वो कहता है और कुछ राष्ट्र कविता पढ़ो।
राष्ट्र कविता हाँ।
हम्म।
राष्ट्र कविता से याद आया दो तीन साल पहले एक हमारे जो तीन ताल के हमारे परम पूजनीय अनंत सिंह हैं वो नीतीश सरकार का आलोचना कर रहे थे नीतीश कुमार का आलोचना कर रहे थे तो तभी कोई उनको कान में बोला कि बताइए रामधारी सिंह दिनकर के मकान पे कब्जा हो गया।
हाँ। हाँ।
तो वो बोले बताइए रामधारी सिंह बिल्डर का मकान कब्जा लिया।
<laughs>
तो वो पीछे बोलते राष्ट्र कवि हैं रास कवि हैं वो।
हाँ।
और निखर रहे हो बिल्कुल।
तो, तो, तो वो ये कि उस समय लोगों ने ना तब
निखर निखर के आ रहे हैं।
हाँ।
लिखा भी कि रामधारी सिंह बिल्डर अगर कवि होते।
हाँ। <laughs> लेकिन हाँ।
तो सौभाग्य न सब दिन सोता है देखें कब टेंडर होता है।
होता है। <laughs> लेकिन उसमें जो हाँ।
जंजीर बढ़ाकर साध इसे आ आ पटवारी नाप इसे।
नाम से।
जो मिर्जापुर है जो गुंडई दिखाई गई ना अगर आप वहाँ से थोड़ा आगे जाएँगे बनारस और बनारस से मुगल सराय जब आ जाते हैं तो गुंडई वहाँ है।
हम्म
हम्म हाँ वही।
वो कोयले को लेकर लड़ाई होती है वहाँ पे वो एक से गुंडे हैं मर्डर वर्डर होता है।
मुख्तार मुख्तार अंसारी वगैरह एरिया कृष्णानंद राय।
सब सब वहाँ पे है ये वाला मामला गोली बारूद बंदूक सब चलता है।
हाँ सही बात है।
मिर्जापुर में तो ना भैया ज़बरदस्ती।
मिर्ज़ापुर का वही थोड़ा डाउट लगा मेरे को कि मिर्ज़ापुर का नाम क्यों कर रहे हो क्योंकि कवि वाली जो बात कही ना लेकिन इसमें जो दिखाया मिर्ज़ापुर में जो कवि अश्लील लेकिन खानजा को पता हो खानजा एक बात बताइए बनारस में कवि सम्मेलन होते हैं ना
हम्म हम्म
हाँ गाली आए जाते हैं बिल्कुल।
जिसमें कि ये अश्लील कविता भी गरियाए जाते हैं?
हाँ।
होली पे जो वहाँ होता है
नहीं हाँ तो हाँ वो तो एक
एक
वो आप
बार तीन ताल में ताऊ और बाबा थे उन दोनों के अनुभव रहे हैं उस उसको देखने सुनने के
हाँ।
हाँ हाँ।
या जहाँ से भी उन्होंने उसका ज़िक्र किया था।
एक बहुत फ़ेमस है मतलब पूरा नहीं बोलूँगा वो बंद करो मतदान वाला जो है
हाँ तुम्हारी
हाँ।
है ना आगे नहीं बोलेंगे वो बहुत हुआ सम्मान जो है
हम्म मैं भी आगे रुक गया।
हम्म।
उसमें गालियाँ हैं तो वो वही का है।
बनारस में देखो दो चार जो गाली हम लोग गाली कहते हैं उसको गाली में सम्मिलित नहीं करते हैं। गाली से बाहर रखते हैं वहाँ का है।
हम्म। हाँ।
बाप बेटे को बेटा चचा को वो जो गाली हम लोग यहाँ समझते हैं।
हाँ। मोहल्ला अस्सी में जैसे है ना हर हर तकिया कलाम की तरह यूज़ किया जाता है
हाँ तकिया कलाम है।
हाँ।
वहाँ ऐसा ही चलता है।
डैश डैश के करके।
मामा को हम लोग अपने बोला चचा बोला क्या चचा
हम्म।
हम्म।
बीप लगाए?
बीप लगा के के।
यहाँ जो दिल्ली वाली गाली ना बहन वाली वो दे दो।
हाँ वो दे दे दो बहुत
आपको गटर में डाल देगा काट करके वहीं बनारस के।
हाँ।
बनारस में फेवरेट डाला का काट के गटर में डालने सीधा गंगा निकल जाइए
हम्म। काट के गंगा में फेंक दे जमुना में।
नहीं मुसलमान जो बोलते हैं ना वहाँ के नई सड़क वाले हम यहाँ काट के तुम डाल दिए ना गटर में गंगा निकल जाइए सीधा।
हम्म, नई सड़क वाले मुसलमान।
तो आपको लोग गटर क्योंकि वहाँ का पूरा गटर का पानी गंगा में जाता है।
हाँ गंगा में ही जाता है।
अब धीरे धीरे वो
लेकिन रिसर्च जो है ना मिर्ज़ापुर ठीक है मतलब हालाँकि हमेशा जो बड़ी पॉपुलर सीरीज़ हैं जो उनके सीज़न होते हैं और सीज़न दर सीज़न बोर होता रहता है वो।
अस्सी घाट के हम्म। बोर होते रहते हैं। हम्म।
मतलब इस चीज़ में कोई बहुत अपेक्षा भी नहीं कर रहा था लेकिन रिसर्च कमज़ोर होती है जैसे सिवान में बॉडम शब्द इस्तेमाल नहीं होता है जनरली
हाँ। हम्म। हाँ
हम्म।
वहाँ वो देवरिया वाली भोजपुरी चलती है बट सिवान की भाषा सिवान में भाषा जैसी आनी चाहिए मिर्ज़ापुर से बहुत अलग आ रही हो ऐसा दिख नहीं रहा है उसमें।
हाँ। हाँ वही। विजय वर्मा से निकल भी नहीं रहा है वो एक्सेंट भी नहीं आ रहा है वो होता है हाँ।
हाँ वो किसी से भी नहीं निकल रहा है।
अच्छा जौनपुर दिखाया है।
हाँ।
जौनपुर चले जाओ।
हाँ बोल रहा हूँ।
जौन से न तौन से जैसे मामला होता है। जौनपुर वैसे ही शांत सुथरी जगह है यार
हाँ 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 कुछ है नहीं वो।
हाँ।
ना छोटे मोटे कारोबारी हैं वहाँ पे और इमरती बेच बेच के रईस हो गए लोग।
हम्म।
जौनपुर की इमरती बहुत फ़ेमस है। वही है वहाँ गोली कौन चला गई?
वही
इमरती खा रहा है वो बैठ के आराम से।
होता क्या ना प्रोड्यूसर जब अपने घर से बाहर नहीं निकलता ना तो उसको लगता है कि मैं जो बोल रहा हूँ वही सत्य है।
हाँ दिल्ली वाले इससे बल्कि मिर्जापुर को आप बंटाधार कर दिए जौनों घूमने वाले जाने वो ना जाएँगे वो, वो बहुत गोली चलता है वहाँ पे।
अब फरहान अख्तर और रितेश सिधवानी बनाएँगे तो क्या होगा?
थोड़ा बहुत टूरिज़्म जो था वो।
हाँ।
वो भी है।
लेकिन ये दो रोल मुझे बहुत खटके हैं और उन इसलिए भी क्योंकि स्क्रीन प्रेजेंस भी उनका बहुत ज़्यादा उनके उसके हिसाब से था।
हम्म। हम्म।
एक गोलू क्या बोल रही है उसको किस तरह के कपड़े पहनाए हैं उसके रोल के हिसाब से।
गोलू पंडित। हाँ। हाँ।
बहुत ही मिसफिट लग रहा है कि वो मिर्ज़ापुर या किसी एक सिवान की एक गली में प्रॉपर जीन्स और ओपन शर्ट के साथ जा रही है वो अनबिलीवेबल सा है।
हाँ। सीन्स भी बहुत स्टूपिड सीन्स। हाँ।
गाँव में कोई मतलब वो बहुत ही नोटिसेबल होगा।
एग्जैक्ट हम्म।
अगर आप एक बंदूक लेके मार करने जा रहे हैं तो आप थोड़ा सा छिप के और
हाँ। हाँ।
इस ड्रेस में अगर इस ड्रेस में सिवान में लड़की चली जाए
हाइडिंग
हम्म।
तो बंदूक बंदूक कुछ काम ना करेगा। इशारे से ही मार देगी मर जाएगा अगला।
हाँ।
गोली मारने की ज़रूरत नहीं है।
और दूसरा वो जो मेरठ के मेरठ के जो गैंगस्टर हैं जो मीडिएटर हैं
हाँ। गैंगस्टर है वो हाँ।
हाँ।
जो मुशायरा पढ़ने को आतुर हैं।
हाँ।
अच्छा ये चीज़ मुझे समझ नहीं आया।
देखा यार उसको मैं मैं जब उसका इंट्रोड्यूस किया मैं तब से सोच रहा हूँ इसको मारो।
हाँ।
इसको जो है गुंडू तुम मेरठ ट्रैवल करो हम हम टिकट तुम्हारा करा रहे हैं इसको मार के आओ।
या मुनव्वर नाम है हाँ हाँ। अरे बहुत ही बेकार है।
बहुत इरिटेटिंग था वो।
मैंने नहीं देखा है अभी पूरा।
तो आखिरी में मरा है वो।
तीन चार ठो हम देखे हैं अभी एपिसोड।
मेरे को वैसे मिर्ज़ापुर बहुत ज़्यादा पसंदीदा सीरीज़ मेरे लिए भी है नहीं।
हाँ।
अगर मिर्ज़ापुर में से आप गाली वाले वाले सीन्स हटा दो ना तो वो सीरीज़ ख़त्म है।
तो इंटरेस्ट ही ख़त्म है।
हाँ।
उसमें कुछ भी ऐसा ग्रिपिंग नहीं है।
अब देखो यहाँ तुम हमको डांटते हो हम्म। ये कह रहे हैं गाली वाले सीन हटा दो दिखबे नहीं करेंगे और तुम यहाँ हमको रोक देते हो कुलदीप ये तो गलत बात है।
मतलब सीज़न वन वैसे ठीक लगा था मुझे ऐसा नहीं है।
ठीक था हाँ ठीक है। सीज़न टू भी मुझे ठीक लगा जैसे त्रिपाठी है जेपी यादव है इस तरह के
सीज़न वन में क्योंकि त्रिपाठी
हाँ वो पंकज त्रिपाठी
कैरेक्टर थोड़ा इंटरेस्टिंग
इवन कुल
और
होते हैं।
कुलभूषण खरबंदा
मुन्ना ने मतलब क्या नाम है उनका एक्टर का?
हाँ।
मुन्ना
दिवेंदु दिवेंदु
दिवेंदु।
देवेंदु ओ
दिवेंदु।
दिवेंदु ने बहुत अच्छा काम किया था तो उन्होंने
उसको उम्मीद नहीं थी लिक्विड वाले रोल में देखने के बाद हमें उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छे कैरेक्टर को लेके आएँगे।
हाँ। हाँ।
पर यूपी और बिहार का जो डिपिक्शन सिनेमा में ना आप देखो तो एक मतलब वो बहुत कम डायरेक्टर उसको सक्सेसफुली कर पाए हैं।
अब मेन कैरेक्टर तो
और ज़्यादातर के लिए यूपी का मतलब यूपी बिहार छोड़ दीजिए पूर्वांचल ही है।
हाँ। हाँ।
वेस्ट यूपी तो दिखता ही नहीं है मुझे लंगड़ा त्यागी और ये ओमकारा के अलावा वेस्ट
हाँ।
ओमकारा दिखा था।
यूपी आपको बहुत कम दिखेगा।
नहीं है
सहारनपुर वगैरह नहीं दिखता है।
कहीं नहीं दिखता है मतलब फ़िल्म कोई वहाँ कोई कहानी पैदा ही नहीं करते हैं।
नहीं है। उसमें भी सारे डायरेक्टर नहीं कर पाते जो
जबकि वहाँ बहुत कहानियाँ हैं।
हाँ।
इसमें सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल थे वो आनंद एल राय थे।
हाँ।
उन्होंने पहले तनु वेड्स मनु जब बनाया तो
यस।
तनु वेड्स मनु हाँ।
पहली बार वो स्टोरी थी कि अच्छा मतलब it's not just Yash Raj films का रोमांस, एक यूपी का भी रोमांस आता है
हम्म। एक वो भी फ़िल्म है ना
इशक
और लोग उसको पसंद पसंद
जो
एक, एक
किए।
हरिद्वार में बेस्ड है जिसमें आयुष्मान खुराना है।
हाँ दम
ये है दम लगा के है
दम लगा मैं ना करने का
लगा के ऐसा।
हाँ उसमें थोड़ा वेस्टर्न
जिसमें जो लड़की का भाई
हाँ हाँ।
यूपी वाला टोन है।
है उसकी वो पकड़ा है थोड़ा
हाँ हाँ वो है।
उसके बाद से वो हल्की हो गई।
हम्म।
उसके बाद से तो जितना भी वो यूपी बिहार की डिपिक्शन जो होता है ना बहुत ही स्टूपिड और
हीरोइन।
हाँ।
नहीं नहीं आपने ये देखो यार उन्होंने बनाई गंगा जल इस तरह की मूवी बिहार पे।
क्योंकि वो लोग वहाँ के हैं ना प्रकाश
हम्म हाँ
वहाँ के हैं प्रकाश
झा खुद बिहार के हैं।
प्रकाश झा वहाँ के हाँ।
झा वहीं के हैं।
प्रकाश झा हैं वहाँ के इसलिए बना सकते हैं।
कमाल की मूवी बनी
मुझे वो सीन बहुत सही लगता है अभी भी उसको मैं कभी भी देख सकता नहीं नहीं वो नहीं वो नहीं वो नहीं।
आँख दिखाता है मादर जात। वो सबसे अच्छा था मुझे।
बस से जब बस जो उतरवा के सॉरी भारी ब्लेंडर हो गया सर।
हाँ कहाँ जा रहे हैं? भारी बलंडर हो गया।
ब्लंडर हो गया।
हाफ़ माइंड है साबे को नहीं पहचानता।
हाँ तो ताड़। लेकिन उसका लेकिन मुझे वो जगह सबसे जो आँख दिखाता और वो
हाफ़ माइंड जो शब्द है ना बिल्कुल। हम्म।
हाँ, जेल वाला ना
बड़े अच्छे कैरेक्टर हैं। ये वसूली भाई जो है।
हम्म।
उसमें कचहरी में क्या बोला था रे?
हाँ क्या बोला था आँख दिखाते साथ अरे जब वो उछलता हट हट आँख दिखाता है।
वही जो तुम सुना था रे।
फिर वो तेजाब डालता है और
हम्म।
हाँ हाँ
गुप्ती से गोद देता है। लेकिन उसमें एक और डायलॉग अच्छा था एसपी ये ठीक नहीं हो रहा है।
हाँ ये ठीक नहीं हो रहा है इस पे।
और फिर जो उसका बाप आता है बचाने के लिए तो कहता है सुनो वकील घर का मामला है चीर के रख देंगे। वो सब डायलॉग एक एक याद है।
कॉलर पकड़ के उठा देता है।
अपहरण देखिए
हाँ
अपहरण अपहरण भी अच्छा
क्या मूवी थी यार अजय देवगन की।
हाँ तो वो वहाँ के प्रकार
प्रकाश झा की जो फ़िल्में हैं उसमें ये वाला डिपिक्शन अच्छा होता है।
इवन इसकी दूसरी जो उन्होंने बनाई थी जिसमें प्रियंका
वही वही।
पर बेस्ट तो
चोपड़ा थी नहीं गंगा जल में जो एक्टिंग इन्होंने की है इंस्पेक्टर एक्ट किया क्या एक्टिंग की यार प्रकाश झा ने इंस्पेक्टर की एक्टिंग
जय गंगा जल नहीं वो सब बेकार है। जय गंगा जल। हाँ उसमें इन्होंने एक्ट किया था प्रकाश झा ने एक्ट किया था अच्छा किया था अच्छा किया था।
हम्म।
बेहतरीन।
और वाकई में ओरिजिनल इंस्पेक्टर लग भी रहे जिस तरीके से उन्होंने प्ले किया।
हाँ हाँ बहुत बढ़िया एक्टिंग की।
लेकिन जो रीजनल डिपिक्शन कहीं का भी है और वो किस मतलब उसमें ऑलमोस्ट प्रॉक्सिमिटी में हो जैसा रियलिस्टिक हो वो मुझे अभी भी गैंग्स ऑफ़ वासेपुर
हम्म हम्म। हाँ
हाँ
उसमें कोई मैच नहीं है।
वही कह रहा हूँ ना वो लोग बना सकते हैं। अनुराग कश्यप खुद बनारस से है और वो बिहार में भी रहे हैं तो
हाँ हाँ
मुगल सराय के हैं।
वो डिपेक्ट कर सकते हैं उस तरीके से।
हाँ।
अब आप कहोगे एक बीच में पता नहीं कौन बॉलीवुड वाले सब आ जाते हैं ना अब सिद्धार्थ मल्होत्रा को तुम यूपी का लखनऊ का या वरुण धवन को बैठा दो
नहीं फिट बैठेगा।
हम्म।
उसको सिर्फ़ एक गुटखा खिला देने से थोड़ी वो यूपी का बन जाएगा।
हाँ जैसे वो सुपर थर्टी मुझे अभी भी समझ नहीं आया कि क्यों ऋतिक रोशन से करवाया।
कुछ है। अभी भी नहीं है। अब ऋतिक रोशन को आप वो आनंद उसका वो दे रहे हो वो रोल पंकज त्रिपाठी के लिए।
हाँ भोजपुरी बोल रहा है ज़बरदस्ती का।
हाँ।
वो टीचर वो वो दिखेंगे।
यह विक्रम वेधा जो आई ऋतिक रोशन और सैफ अली खान वाली ऋतिक का कैरेक्टर जच ही नहीं कर रहा है।
हम्म। हम्म।
ऋतिक इस तरह की फ़िल्म फाइटर वगैरह में गोरी गोरे गोरे लग रहे हैं स्मार्ट फिटनेस है। यूपी में
चश्मा पहना हुआ है।
Super thirty is a waste attempt मतलब
अनुराग कश्यप आजकल मूवी में आ रहा है। यस
हम्म, ऐसे ही मोहल्ला अस्सी उसमें भी मुझे सनी देओल को देख के बड़ी निराशा हुई
जिसको कहते हैं ना वो हाँ।
हाँ।
मतलब।
हाँ
मुझे लगा कि यार ये बहुत अच्छी कहानी हो सकती थी पर
हो सकती थी।
लेकिन यार एक मूवी आई रही हर कदम पे कोई कातिल है।
कौन सी? कौन सा?
नसीरुद्दीन शाह और सनी देओल की थी।
गाना याद कर रहे हैं आप फ़िल्म नहीं याद कर
त्रिदेव को बोल रहे हो क्या?
नहीं नहीं यार त्रिदेव तो अलग थी। अरे यार सनी देओल जिसमें पंडित बना है।
उसका नाम ही था अर्जुन पंडित मूवी का नाम था।
अर्जुन पंडित? हाँ वो हरिद्वार में शूट हुआ है।
वो भी हरिद्वार पे। वो फिर भी ठीक लगा था सनी देओल पे मार के फिर वो बॉम्बे चला जाता है वहाँ पे गुंडई करता है।
हाँ। तो वो तो खैर सनी देओल का उस समय
लेकिन यूपी बिहार के लहजे को कैसे पकड़ा जाए कम से कम मेहनत में और उसमें जो स्टीरियोटाइप बना उसमें गोविंदा की भी एक भूमिका है।
हम्म।
मतलब
हाँ
हाँ
वो बहुत अच्छे एक्टर
हाँ।
हाँ।
हैं बहुत मैं बहुत हाई रिगार्ड्स है मेरे लिए लेकिन
बिल्कुल बिल्कुल।
वो नहीं पकड़ पाते थे वही है।
यूपी को उन्होंने ना हाँ
लेकिन फिर भी यूपी में गोविंदा को बहुत पसंद किया गया।
पसंद तो बहुत
हाँ।
कादर खान गोविंदा कादर खान।
किया गया। हाँ मतलब वो था ही नहीं ना वो तो मिसिंग था उर्दू थी गाड़ी या फिर पंजाबियत थी तो वो ले करके आए उसको वहाँ से जबकि वो थे भी नहीं वहाँ के।
हाँ। एग्जैक्टली वो बॉलीवुड टाइप हिंदी पंजाबी था हाँ।
और वो फ़िल्में बहुत हाई लेवल की और लो लेवल बीच की होती थी।
हाँ हाँ
वो मैं बोल रहा हूँ ना वो लोग जब यहाँ वाले डायरेक्टर लोग गए ना आनंद एल राय अनुराग कश्यप इस तरह के लोग तब जाकर के वो फ्लेवर आया यूपी बिहार का भी कि हाँ चलो ऐसी मूवी बन सकती है।
हम्म हम्म। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
वरना हर हीरो हीरो का बाप बरखुरदार बोल रहा है जो कि इधर लोगों को पता ही नहीं बरखुरदार।
बरखुदार। अरे भाई वो छोड़ो कैरेक्टर फिक्स। वो जो इंस्पेक्टर बनता था अनीता राज का बाप।
हाँ। इफ्तिकार इफ्तिकार अदिता राज का बाप जगदीश राज उसका गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम है।
हाँ। जगदीश राज। पहले हाँ मैक्सिमम।
पता नहीं कितने मूवी में वो इंस्पेक्टर
क्या?
हाँ हाँ वही तो मैं कह रहा सबका कैरेक्टर फिक्स था।
और लास्ट में आए।
जैसे तीन ताल में सरदार फिक्स है खानचा फिक्स है मंझले भैया फिक्स है वैसे ही वो फिक्स थे
हम्म।
हाँ।
मरी गए। दूसरा रोल कर ही नहीं पाए।
हाँ।
और क्योंकि उस जमाने में करते तो उनको लोग देख ही नहीं पाते उनको कनेक्ट नहीं मिलता।
और फार्मूला फ़िल्म होती थी ना हीरो हीरोइन विलन इंस्पेक्टर कॉमेडियन उस तरीके से होता था इसलिए।
हाँ। फिक्स फिक्स। अमरीश पुरी ही विलेन होगा प्राण होंगे।
हाँ। हीरो तो जो भी हो सकता है।
प्रेम चोपड़ा प्रेम नाम है मेरा टाइप से करके निकल लेते थे।
हाँ।
बाईस साल पहले देवदास रिलीज़ हुई थी बारह जुलाई को ही जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं और आपने याद दिलाया कि उसके अगले दिन हम लोग नेटवेस्ट जीते थे जिसमें
नेटवेस्ट फाइनल जीते थे उसे दिन।
ये क्या हुआ था?
टी शर्ट लहराया था गांगुली ने जो
अरे ऐसी बात
फिर क्रिकेट?
अभी हार्दिक जो हार्दिक के हाथ में आके गिरा है अभी वर्ल्ड कप में
मत कीजिए।
हाँ लेकिन फिर वही क्रिकेट पे आ गए देवदास और Cricket.
हाँ। मेमोरीज हैं दोनों।
मेमोरीज है देवदास वो इसलिए इसलिए बता रहे हैं जब मेरे को प्रोड्यूसर ने बोला ना कि देवदास आज रिलीज़ तो मैंने बोला कि इसी दिन ना नेट नेटवेस्ट हम लोग जीते थे।
तो सिनेमा देखते हो तो क्रिकेट में क्या कूद गया महाराज आप?
उसकी भी रीजन बता रहे हैं ना सुनिए तो क्योंकि मोहम्मद कैफ उस क्रिकेट मैच के हीरो थे और उनके पिताजी देवदास देखने गए हुए थे।
ओ।
उनकी बैटिंग वो मिस कर गए थे। बोले कि कैफ जब भी खेलता है तो मैं जब भी देखता हूँ तो कैफ आउट हो जाता है।
कब्जियत हो रही है मुझे।
तो मैं चला गया था मूवी देखने के लिए।
हम तो लाइलाज हो गए चुन्नी बाबू।
तेंदुलकर जैसा ही आउट हुआ।
चुन्नी बाबू। मेरा ये फेवरेट डायलॉग सबसे ज़्यादा। कोई भी जैसे कोई खास था हमके खून आया
कौन कमबख्त बर्दाश्त करने के लिए पीता है? हम तो पीते हैं कि तुम्हें देख सकें तुम्हें बर्दाश्त कर सकें।
एक एक बोतल एक एक बोतल भरता तुम्हें बर्दाश्त कर और उसमें जैकी श्रॉफ के मुनाचे
च से
वो जो था ना ट्रेन वाला सीन जो कहता है एक घूंट भी शराब तुम्हारे लिए जहर होगा।
हाँ। हाँ।
फिर शाहरुख खान उठते हैं। शाहरुख ने बहुत ही बढ़िया एक्टिंग की है यार।
हम्म।
और जब वो पीते थे देवा पीछे से आवाज़ आती थी।
मुझे उस पिक्चर में वैसे मुझे उस मूवी में वैसे किरण खेर सबसे ज़्यादा पसंद आई थी क्योंकि वो जो सीन था ना वो जो किरण खेर जाती है अपने बेटी का रिश्ता मांगने के लिए पारो का
नेचुरल रोमांटिक है मतलब हम्म।
और ठुकराते हैं वो।
रिश्ता देवदास के घर में और वो ठुकरा देते हैं और बोलती है आई थी तो तेरे घर दुआ देने की तेरे घर चाँद सा बेटा हो लेकिन अब यही बददुआ निकलती है कि तेरा घर भी चांदनी से आबाद हो तेरे घर भी बेटी हो।
बददुआ देख जाता
वो तगड़ा था। वो किरण खेर का कमबैक भी था, वो बहुत दिन से मूवी में काम नहीं कर रही थी, लेकिन वो देवदास के बाद वो फिर से वापस आया और तगड़ा बनाया था।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसमें जो बेस्ट पार्ट लगा था शराब।
बाबूजी ने कहा गाँव छोड़ दो।
अब मेरा कॉलर ट्यून था यार।
याद है अभी आपको?
आई ऑब्जेक्ट आई ऑब्जेक्ट
एक दिन आएगा वो कहेंगे कि दुनिया ही छोड़ दो। क्या डायलॉग था यार। लेकिन उसमें जो जैकी श्रॉफ ने भी कमाल की एक्टिंग की
हाँ।
उसमें सबने ठीक किया था।
चुन्नी बाबू की।
एक तो चंद्रमुखी ज़्यादा बेटर मेरे को लगी थी, देवा और पारो से ज़्यादा बेटर मेरे को
खा से खुश होकर जी।
हम्म हम्म।
चंद्रमुखी। उसके बाद किरण खेर बोला ही, मिलन गुनाजी का भी बढ़िया रोल था।
बहुत बढ़िया रोल था जो ठाकुर साहब थे।
असली ठाकुर साहब थे जिनका कान पकड़ के उठाया जाता है।
हाँ। लेकिन उसमें जो जिस कैनवास पे संजय लीला भंसाली ने उसको बनाया है मतलब ग्रैंडनेस जो दिखाया है पूरे film का।
हाँ। अरे वो टॉक ऑफ the टाउन था, उसमें बहुत सारे आर्टिकल इंडिया टुडे में ही उस समय मैगजीन में मुझे याद है वो आर्टिकल आया था कि कितना तीस किलो का लहंगा पहना था
यस यस यस
हम्म।
हाँ हाँ।
चंद्रमुखी ने एक सीन के लिए, बहुत सारी चीज़ें एकदम
बहुत मनीष मल्होत्रा ने डिज़ाइन किया था सारा
और वो गाना
डिटेल्स हाँ।
वो।
कई महीनों तक टॉप चार्ट्स का था।
हाँ
डोला रे
डोला रे
डॉलर है
डोला
डोला रे
यस।
रे और क्या डांस और कोरियोग्राफी क्या बढ़िया सरोज खान सरोज खान ने दिया था शायद।
डो। और पता नहीं लेकिन
सरोज खान ने दिया था शायद हाँ हाँ
सरोज खान ही थे।
ऐश्वर्या ने जो मूव्स किए थे उस पर डोला
हाँ
हाँ।
रे पे बहुत ही हाँ।
बहुत बढ़िया था। लेकिन मार डाला अल्लाह मार डाला।
पहली राइवलरी हाँ। और उस हाँ।
ये जो ऐसे मैं कहानी की तरह देखता हूँ ना मुझे पता नहीं क्यों मुझे मतलब ऐसे कोई इस ऐसे पासिंग रिमार्क नहीं देना चाहिए बट देवदास थोड़े से ना मतलब ये लगता है कि उनसे ज़्यादा डिसाइसिव पारो और चंद्रमुखी दोनों थे।
हम्म। हम्म।
और देवदास मोहब्बत की उस मोहब्बत एक अलग चीज़ है पर मतलब उनके किरदार मतलब वो बहुत दम नहीं था मतलब मतलब
लूजर
तुम्हें पता है
मैं ऐसे मतलब ऐसे कहना नहीं चाह रहा था।
लूजर।
इस टॉपिक को नहीं छेड़ना था क्योंकि वो जो गाना था ना हमेशा तुमको चाहा डोली जब उठाता है वो किसका?
हाँ हाँ
पारो का।
हाँ।
उसी के एक साल पहले हमारा जो प्यार था उसकी भी डोली उठ गई थी।
ओहो।
और उस समय जो हमारा स्वभाव था एकदम एकाएक जैसे मतलब तुम्हारी तनख्वाह पच्चीस रुपये सौ रुपये हो जाए तो सीधा क्वार्टर से बोतल हो गया था मामला।
हाँ।
हाईली उसमें स्पिरिट।
गाने यही चलते थे देवदास वाले।
गाड़ी जैन होती थी यही गाना चलता था कॉलर ट्यून यही था काला वाला पीर बाबा का दम के हुआ पानी पी पी के।
हाँ। लेकिन ये देखो सरदार कि आज के डेट में अगर देवदास बनेगी बन सकती है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देवदास में वो जो सीन है जो देवदास पारो को मारता है झापड़ आज के डेट में अगर हीरो हीरोइन को मार दे
हम्म।
हाँ।
सोशल मीडिया पे तो बवाल कट जाए।
तो वो
नहीं नहीं अच्छा मारेगा तो हाँ तो अगली भी उठाई देगी।
उठा तो देगी वो तो अलग बात है। दिक्कत है कि आप मार ही नहीं सकते उसको आप हीरो भी कैसे कर सकते हो?
उसका एक उसका एक
आज के डेट में जैसे एनिमल वैनिमल की हम लोग बात करते हैं ना कबीर सिंह की मार दिया ये वो शाहरुख खान ने मारा तब ठीक था।
हम्म। हाँ। तो वो ऐसे वो नायक जो उस समय जो उस समय नायक के जो पैरामीटर्स थे उस दौर में वो डिफरेंट थे और उसमें कोई आपका जो हीरो माना जा रहा है वो
हाँ हाँ हाँ
हम्म।
एक लड़की पे हाथ भी उठा ले तो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी उस समय थी अभी नहीं है
यार
अभी नहीं है।
तो
एक वीडियो मैंने देखा है कुछ दिन से वायरल है तनु प्यार करना पड़ेगा।
हम्म।
तो आदमी कहता नहीं करूँगा। तनु प्यार करना पड़ेगा। उसने कहा नहीं करूँगा। ये एक झापड़ खींच के उसको मारती ये भी एक झापड़ खींच के मारता उसको दोनों लपट कर रोने लगते बहुत पुरानी फ़िल्म है कोई।
हम्म हम्म।
तो ढूंढिएगा देखा होगा।
हाँ देखा है ये वीडियो वायरल हुआ था हाँ।
कमाल का था। तो मैंने कहा ये होता है प्यार।
हाँ।
प्यार में जान देने की तैयारी होनी चाहिए। पता कौन सी पिक्चर का है?
अब हमसे पूछ रहे हैं यार, हम तो बता ही देंगे।
इसीलिए तो पूछ रहे हैं इसीलिए तो पूछा।
अरे ये इसी की खा रहे हैं हम बता
बट
इसी के पूछ रहे हैं।
रहे हो यार हम भी वकील हैं।
बट यार वो सीन है कसम से।
प्यार में क्या प्यार?
वैसे वो सीन दौड़ का है जो कांचा बोल रहे हैं।
यस यस परेश रावल बोलता
दौड़।
दौड़, परेश रावल बोलता है प्यार में जान देने की तैयारी होनी चाहिए।
दौड़। अरे क्या मूवी थी यार। मैं ये आजकल लड़के प्यार करते हैं।
हाँ।
मैंने जैसे प्यार किया मैंने उसको बोला चल देखने चल।
महासती अनुसैया मूवी देखने चलते
उसने कहा नहीं। मैंने कहा चल। उसने नहीं।
नहीं मैं बोला नौ से बारह वो बोली छह से नौ।
डिश क्या हो? हाँ।
बोला नौ से बारह छह से नौ। रात को जाएँगे मज़ा आएगा।
हाँ।
नहीं छह से नौ।
डिश क्या?
क्या?
खत्म। प्यार में जान दे दी उसने। प्यार में जान देने की तैयारी होनी चाहिए। क्या डायलॉग था।
उसने जान दी ना।
भाई साहब उसमें जो बेस्ट सीन था संजय दत्त और उर्मिला मातोंडकर जब उसको बेवकूफ़ बनाते कि मेरे राजा जी के दादाजी के दादाजी शिकारी थे।
जंगल में। जंगल।
हाँ आपके दादाजी के दादाजी दादाजी बहुत बड़े शिकारी। नहीं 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 मेरे दादाजी के दादाजी के दादाजी दादाजी बहुत बड़े शिकारी थे वो पागल हो जाता है।
अरे वो देखा नहीं है कुलदीप ने तो बड़ा
नहीं देखा।
दौड़ क्या मूवी है यार
देखो।
दौड़।
रामगोपाल वर्मा की है।
राम को बोलो वहाँ की
मैं दौड़ के देखूँगा अब जाके
वो
मूवी।
हाँ। आपने पुरानी वाली देवदास देखी वैसे वो दिलीप कुमार वाली?
भवरे संजय दत्त। हाँ
हाँ देखिए देखिए।
देखी है वो भी? उसमें मतलब ये किंवदंती चलती है कि उसमें करने के बाद उस किरदार में
हम्म।
कैंडल उठाते हैं।
हाँ।
वो इतना डूब गए थे दिलीप
हम्म।
हाँ।
कुमार कि ये करने के बाद वो उसका एक मेंटल टोल उन पे हुआ और डिप्रेशन हाँ।
आजकल इस चीज़ को भी लेकर के बड़ा सोशल मीडिया पे चल रहा है। कुछ लोग कहते हैं ना कि मैं डार्क फ़ेज़ में चला गया कैरेक्टर करते समय
हम्म, हाँ।
हम्म हम्म।
तो कुछ लोग इसका मज़ाक उड़ाते हैं कि झूठ बोल रहा है, ऐसा कुछ नहीं होता है, चुपचाप से आओ।
नहीं ऐसा हो जाता है यार।
अब एक एक्टर है प्रशांत नारायण करके, वो जैसे रणवीर सिंह ने बोल दिया था कि खिलजी का कैरेक्टर करने के बाद मैं डार्क फ़ेज़ में चला गया था, फिर मुझे डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ा निकलने के लिए।
हम्म।
तो जैसे जिम सराब हैं या प्रशांत वो लोग बोले अरे सब झूठ बोलता है, ऐसा कुछ होता नहीं है, आप चुपचाप से मेकअप करो, आओ डायलॉग बोलो और ख़त्म करो।
ऐसा हो।
तो मनोज वाजपेयी का भी यही कहना है कि जो लोग ऐसा बोलते हैं कि जो डार्क फ़ेज़ में चले जाते वो निकल नहीं पाते, तो क्योंकि वो खुद
हम्म। शक की नज़र से देखते हैं
हम्म।
वो हाँ नहीं मनोज वाजपेयी खुद ही बोलते हैं ना कि मैं भी डार्क फ़ेज़ में चला गया था गली गुलैया करते समय, तो बोले
हम्म।
शूल मूवी
कि ऐसे लोग जो हैं जो हम लोग को बोलते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता, वो लेजी एक्टर्स हैं। <laughs> लेकिन अब चूंकि आपने बोला है देवदास का याद दिलाया तो मैं ये बात बोल रहा हूँ कि
अच्छा। हम्म।
शूल मूवी जो मनोज वाजपेयी की थी उन्होंने अमिताभ की जंजीर पच्चीसवीं बार देखी थी।
हम्म, हाँ हाँ
उस कैरेक्टर में जब आप उस मूवी को देखेंगे तो आपको लगेगा कि अमिताभ वाला बोला मेंशन हाँ।
हम्म। इसने बोला भी था जब फिल्म फेयर अवार्ड हुआ था, क्रिटिक्स अवार्ड जब मिला था इनको मनोज वाजपेयी को शूल के लिए, तो उन्होंने कहा भी था कि जंजीर देख करके मैंने वो इंस्पिरेशन लिया था उससे।
यस इनफैक्ट बच्चन साहब भी कोई गंभीर रोल करते हैं मैंने उनका इंटरव्यू सुना था
हम्म।
हम्म।
तो वो बात नहीं करते। जैसे सुबह शूट है तो शाम से या रात से किसी से बात नहीं करते उस कैरेक्टर में जाने के लिए।
हम्म।
हम्म।
इसका असर होता है।
हम्म।
जैसे तीन ताल की वजह से मैं हमेशा तीन ताल मोड में रहता हूँ। क्यों भाई? कितने लोग यहाँ जानते हैं? जौन न तो तीन ताल मोड में चल रहा है।
हम्म।
तो असर होता है।
ये बच्चन साहब जो इन्होंने कहा ना तीन तरह के लोग होते हैं मुंबई में।
हाँ। हम्म।
हाँ। <laughs> जुम्मा चुम्मा दे दे। क्या मूवी थी यार हम।
एक एक बोलते हैं उनको अमिताभ बच्चन जो उनके सबसे दूर के फ़ैन होते हैं जो झलक भी शायद नहीं देखे हैं।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
हम्म।
हाँ।
एक जो कभी झलक ले लिए हैं तो फिर वो होते हैं बच्चन साहब।
हम्म। हम्म।
और एक होते हैं जो पंद्रह बीस मिनट की एक मुलाकात उनको नसीब हो गई है तो उसके बाद से वो अमित जी बोलते हैं।
हाँ। अमित जी हो जाते हैं।
हम्म। आप कभी भी नोटिस करना मैं बच्चन साहब का शराबी मूवी देखने में ऐसा जबरा फ़ैन बना भाई साहब।
हाँ। हाँ।
मैंने उन्हीं की वजह से शुरू किया।
जिगर का दर्द ऊपर से कहीं मालूम होता है।
नहीं नहीं तो आप भी देखो मेरा हाथ ऐसे ही रहता है। कभी भी नोटिस करना कि बच्चन साहब हमेशा यूँ बैठते हैं।
हाँ। हाँ।
तो स्टार न्यूज़ का दौर था संजू साहा एच आर हेड होते थे। बहुत ही मस्त आदमी।
हाँ।
तो मैं उस समय चीफ वीडियो एडिटर होता था 2003 की बात करूँगा तो लौंडे होते थे थ्री मतलब कितना हो गया ऑलमोस्ट तेईस चौबीस साल के रहे हम।
हाँ।
बड़ी टीम होती सत्तर बहत्तर लोगों की एडिटर की टीम वीडियो एडिटर की टीम दिल्ली में बारह मुंबई कोलकाता में। तो अपन ऐसे ही चौड़े में बैठते थे तो वो आके बोलते थे हमेशा यार तू बच्चन का फ़ैन है ना वो भी। मैंने कहा आपको कैसे पता? बोला अपन भी। तो अपन लोग बाहर जाते थे और एक एक धूम डंडिका जला करके
बच्चन रेडार एक होता है पहचान लेते हैं लोग बच्चन फैंस
यार वो होता है हाँ।
वो होता है।
मैं खुद था और मैं उनकी तरफ़ बेल बॉटम पहनने लगा था।
चौबीस इंच का पहन के हम दिल्ली खुद आए थे।
स्कूल में स्कूल में मैं मेरा बेल बॉटम पैंट मैंने पहनना स्टार्ट कर दिया था। तो एक दिन इकोनॉमिक्स के टीचर ने पकड़ लिया कि ये, ये तुम क्या ये अमिताभ बच्चन समझते हो खुद को? <laughs> मैंने बोल दिया पैंट तो मैं यही पहनूँगा या नहीं पहनूँगा?
<laughs> जब तक कहा ना जाए तब तक बैठना मत।
<laughs> हाँ।
इनफैक्ट मेरी अम्मा मरहूम नहीं है। वो जब ये मूवी शराबी आई थी उसका एक सीन है जिसमें मत जाइए मुंशी जी।
हम्म, हाँ।
मैं रो देता था भाई सब खुद बिलख बिलख के रोता था। इन अच्छा उस फ़िल्म की कहानी मैंने तीन ताल में बताई फिर आपको बता दूँ।
मुंशी। हाँ।
वो उतना सीन जो है ना उसकी डबिंग नहीं हुई है। आप सुनिएगा क्योंकि हो ही नहीं सकता था।
हाँ हाँ उसकी नहीं है पता है मुझे।
बच्चन साहब उसके बाद रोते रह गए इतना
हाँ। वो दो बार दो बार ऐसा हुआ एक वो सीन के लिए और एक सत्ते पर सत्ता का सीन के लिए जब वो शराबी का रोल करना था वो वो बोले थे बोलते भी हैं कि सत्ते पे सत्ता में भी जो अमजद खान के साथ जो कन्वर्सेशन है ना कि दारू पीने से साला लीवर ख़राब हो जाता है वो वाला और ये मुंशी जी वाला तो दोनों की डबिंग नहीं हुई है क्योंकि वो बोलते हैं कि दोबारा से उस इमोशन को जीने में बड़ा मुश्किल होता है डब करने में।
हाँ। मुझे सत्य सत्ता नहीं पता था शराबी का पता था। हम्म। लीवर खराब हो जाता है। डबिंग नहीं नहीं जा सकता मुश्किल होता है। तो मेरे कई दोस्त ऐसे थे जब शराबी मूवी में तब वो डीवीडी वाला ज़माना नहीं था मतलब केबल वाला ज़माना था।
हाँ। शराबी वीसीआर के टाइम का था।
हाँ तो टीवी पे जब आना शुरू होता तो मेरे दोस्त मुझे फ़ोन करते थे कि शराबी यार ये देख लो।
हम्म। हम्म।
तो मैं अपने लिए ला के बैठ के देख के ठीक है?
<laughs> शराबी देखनी है शराबी बनना नहीं है।
हाँ शराब नहीं बनना था मुझे ना। फिर मेरी जेन में बच्चन साहब की उस गाड़ी में बार होता था।
हाँ।
अपनी कसम जब जेन लिए थे तो पीछे डिग्गी में भी बार बनाया था कि जहाँ चार यार मिल जाए वहाँ रात हो गुलजार।
हाँ हाँ। वो सीन है ना वो खोलता है जहाँ चार यार मिल जाए।
ठीक है? तो बच्चन साहब रोए तो हम भी रोए।
हानिकारक है वैसे।
हाँ।
हाँ हानिकारक है।
हम्म।
तो मेरी अम्मी मरहूम नहीं है। वो हमेशा कहती थी कि जिस दिन बच्चन साहब ने झाड़ू झाड़ू मारेंगे इसको जिसकी वजह से तुम ये सब कर रहे हो।
<laughs>
और मैं कहता था बच्चन साहब।
हम्म।
हाँ।
तो वो सिनेमा रामधीर ने बोला था ना रामाधीर
हाँ। जिस जब तक सिनेमा रहेगा।
जब तक हिंदुस्तान में सुना।
<laughs> कुछ नहीं हो सकता। सिनेमा हमारी ज़िंदगी का अभिन्न अंग है यार।
बच्चन अमिताभ हाँ।
देवडी भी आई उसका एक मतलब उसमें एक
आय हाय क्लास था यार।
वो तो देवदास का ही मॉडर्न वर्जन था modern adaptation of Anurag Kashyap.
हाँ मॉडर्न हाँ।
Class वो भी क्लास था आप कह सकते हैं।
हम्म।
हाँ।
उसमें भी गाने उसके भी गाने बहुत पसंद है मुझे है ना?
हम्म। उस
पारो और वो वो क्या माही गिल।
माही गिल
माही गिल
माही गिल
अभय
माही गिल बस पारो।
का वो जो सीन है उसमें मतलब वो अनुराग ही कर सकते थे उस तरह से।
अभय देओल जो
गद्दा लेके जो जाने
जब
कपड़ा धोती है।
वाला है।
वो डांस कर रही हैं शादी के
हाँ
हाँ हाँ हाँ
जोड़े में
यार शादी में।
हाँ ढक
पहले एक हिचक है दुल्हन की पर खुल गई तो फिर
खोल गए।
अच्छा उसमें उसमें एक बड़ा
बाँध टूट गया शर्म का।
हाँ हाँ।
मार्मिक सीन है जो मैं वैसे देखता हूँ कि उसकी शादी हो गई है माही गिल की अपने घर पे है और ये फ़ोन कर रहा है और किसी लॉज में है बहुत दारू पी रखी है।
हम्म। हाँ हाँ।
माही गिल जाती है मिलने उससे कपड़ा धोती है।
हाँ उसका कपड़ा धोती है।
वो बड़ा टची सीन था मेरे लिए।
हम्म।
हाँ।
और फिर वो कुछ बदतमीजी करता है फिर वो थप्पड़ मार के चली जाती है कि तुम नहीं
हाँ
हम्म।
सकते। लेकिन उसमें कंसर्न दिखा है कि वो प्यार
हम्म।
हाँ।
देखो प्यार एक बार हो गया ना ज़िंदगी भर रहेगा। हवस नहीं होता प्यार होता है।
हम्म।
लव गुरु खानशाह।
प्यार अधूरा ही पूरा।
<laughs> एक लव गुरु खानशाह पॉडकास्ट स्टार्ट कर दो यार कहाँ शेर कहाँ के चक्कर में।
ना नहीं अधूरा प्यार ही पूरा है।
मैं बोल सोच रहा हूँ उसी वाले में एक सेगमेंट लास्ट में प्यार मोहब्बत की बातें।
हाँ। है ना? प्यार शेर की ज़ुबान है।
लेकिन मैं वो वाली बातें नहीं करूँगा। आज मैं आपको बताऊँगा। अबे सीधे सीधे मैं बात करूँगा प्यार क्या
नहीं नहीं।
हम्म।
होता है? हवस पे तुम बात करना हम प्यार पे करेंगे। <laughs> और बाकी कुलदीप उसका आकलन करके बीप बीप लगवा देंगे।
वो गुलाब भाटी ने देवदास देखी तो मुझसे कहता कि भाई हमें ना पसंद आया ये शाहरुख सही बता रहे हैं। हम तो हमें पहले बिल्कुल ही ना पसंद आई पर हमने देवदास देखी मौज आ गई हम फ़ैन हो गए इसके।
हाँ।
मैंने कहा क्या देख लिया मैंने? कौन सा सीन है? कह रहा जब वो ना कहती है पारो कि मैं चाँद चाँद हूँ तुम्हारा या मैं चाँद से अपनी वो करती है तो मोतियन की माला से सर फोड़ देता
हाँ। हाँ।
हाँ।
उसका। <laughs> मैंने कहा यू बढ़िया। <laughs> तो मैंने कहा यार तेरे अलग है।
ये बढ़िया।
हाँ।
तो बोले वो इस वजह से पसंद करने लगे एक्टर को।
एक इसमें देवदास का एक सीन था जब शाहरुख खान आता है और पूरे कागजात जला देता है तो वो जो उसकी भाभी होती है जो चिल्लाती है बंगाली मेंशन बहुत
हाँ। भाभी है वो अरे यार उसका हम लोगों ने मेंशन नहीं किया वो बड़ा अच्छा रोल की थी।
क्या?
छोटू माँ छोटू माँ।
सोती सोती है छोटू माँ छोटू माँ देखो ये पागल हो गया वो पूरा जला देता है दारू पी करके।
पूरा प्रॉपर्टी का पेपर जला देता है
हम्म।
कि
बीच में बैठा हुआ चारों तरफ़ आग लगी हुई है उस तरीके।
हम्म ऐसे हम्म माचिस पे क्या आग लगा दी। हम भी सोचे लेकिन घर में था नहीं ऐसा कुछ।
प्रॉपर्टी नहीं था।
जलाने को जला दे तो बहुत कुटाते। वरना शौक तो पूरा था कि हम भी जला दे।
बट सही में वो संजय लीला भंसाली का ये सब दिमाग का कीड़ा हो सकता है।
एक मैंने ना ये जो प्रे,
ईश।
इश।
प्रेम त्रिकोण जो है मतलब देवदास भी वही कहानी है ना प्रेम त्रिकोण का एक मैंने ऑडियो कुछ साल पहले वायरल हुआ था मेरे पास कहीं से घूम कर आ गया था।
हम्म। हम्म।
उसमें मतलब मुझे जितना याद है और कमाल का वो ऑडियो उसमें एक मुख्य कैरेक्टर है जिसको कमरे में बंद करके पीट के मारा गया है दूसरे प्रेमी की ओर से जिसका नाम लाखा है जिसने मारा है।
ओ।
फिर ये अपनी प्रेमिका को जो संभवतः दोनों की प्रेमिका है फ़ोन करके शिकायतन कह रहा है और बीच में रो भी रहा है और उसमें कह रहा है और ज़ाहिरन ग्रेटर नोएडा दनकौर के आसपास का है। <laughs> कहता है कि चार बेल्टा देंगे सारन ने चार बेल्टा उल्टा लेटा के चार बेल्टा देंगे सारन ने कमरों में बंद कर दो और मैं लाखा ने मारूँगा।
साठ साठ।
तो वो कहती है कि रुक जाओ मैं अभी बात करूँगी तुमसे मैं बकरियाँ बाँध के आती हूँ। बोले मैं बकरियाँ न मार दूँगा मैं बहुत बड़ा नकटा हूँ। और उसका नाम लाखा है तो वो लाखा का बार बार ज़िक्र आ रहा है।
बोलना कुछ।
फिर बीच में वो कह रहा है कि चार बेल्टा दही सारन ने आज बहुत मारा बदला लूँगा मैं बस यहाँ से निकलूँ किसी तरह चाबी ना मिल रही। फिर वो उससे मतलब आखिर में ये कहता है कि अगर जो तूने मेरे फ़ोन पे फ़ोन ना किया
हम्म।
फ़ोन पे फ़ोन ना किया वाह।
अगर जो तूने मेरे फ़ोन पे फ़ोन ना किया तो मैं और लाखा साथ मरेंगे फाड़ पूरे।
बहुत बढ़िया यार। यार कुलदीप तुम ना कसम से तीन ताल में इसी लैंग्वेज में बोला करो यार।
मैं और दोनों कट के मरेंगे पहाड़ पूरे।
पहाड़ पड़ गया।
कोलियाँ भर लूँगा उसकी लेकर लेट जाऊँगा पटरी पे।
बात तो सही है।
तो प्रेम त्रिकोण का से होने वाला हास्य भी बना रहे त्रासदी भी बनी रहे ये सब मानवीय इमोशंस और उस मतलब ये आपको जीवन में एक मतलब
हम्म।
देखो
बेहतर मेच्योरिटी के स्थान पर ला करके खड़ा करते हैं जब भी हम्म,
त्रिकोणी प्यार या अधूरा प्यार जिसको मैं पूरा कहता हूँ उसमें एनर्जी है। जो प्यार पूरा हो गया ना तो शादी हो गई हुई ना तुम्हारी भी हुई।
हम्म।
अधूरा प्यार जब होता है ना तो बहुत कुछ करने की
ऊर्जा रहती है और फिर आप महीने में ही हज़ार मिलियन ला सकते हो।
क्योंकि उस अधूरेपन को पूरा करने के लिए बाकी चीज़ को पूरा कर देते हैं।
हाँ।
बहुत मज़ा आता
अच्छा कुछ कुछ होता है कि रिफत भी है। <laughs> मेरा पहला प्यार अधूरा रह गया।
अधूरा ही रह गया। वो तो रहा ही रहा है यार। वो एनर्जी देता है क्योंकि गुस्सा है।
हाँ हाँ
कैसे समझाए तुम्हें हमरा पहला।
मुझे बेस्ट गाना लगता था वो ओ साहिबा।
शीशे से शीश। अच्छा हम्म।
आ यार रो देते थे यार क्या मूवी थी वो। उसमें साथ भी वही हुआ जिमी शेरगिल के साथ।
हाँ।
हमारे साथ भी वैसा ही हुआ था।
शराबी में हम लोग कह रहे थे कि बहुत सारी शायरी थी जो अमिताभ बच्चन मतलब शायरी थी नहीं वो ऐसे ही बिना वज़न की शायरी जो मुंशी जी कहते हैं कि
हाँ मुंशी जी लेके चलते थे।
कैसे?
आपके शायरी में वज़न नहीं है। अमिताभ जी पूछते हैं कि तो वज़न कहाँ से लाए मुंशी जी?
हाँ जैसे
तो कहते हैं, इसके बाज़ार में मोहब्बत की दुकान में।
मुंशी जी। हाँ वो कुछ इस तरीके का रहा था। मुझे बेस्ट था। उसमें एक डायलॉग होता है, अमिताभ बच्चन जब ऑफ़िस आते हैं तो दरवाज़ा खुलता है, हिफला से दारू पी तो अरे मुंशी जी यार आए टाइप से कर रहे हैं।
वो जयप्रदा से मिलते हैं।
तो एक आता है मिस्टर लोबो, याद है लोबो?
हाँ मिस्टर लोबो हाँ।
लोबो साहब आपकी ये, और मूछें हो तो नत्थूलाल जैसी।
मिस्टर जॉय लोबो हाँ।
तो सब आदमी परेशान है, इनको पचास लाख दे, पचास हज़ार दे दो, उनको एक लाख।
हाँ हाँ।
तो एक आते हैं मिस्टर लोबो की आपके चेहरे पे ये मायूसी कैसी है?
हम्म। मायूसी कैसी?
हाँ तो बोलते हैं बेटी की शादी है और पैसे के लिए। अब भाई मैनेजर साहब अपने यहाँ आइए। तो कितनी बेटियाँ हैं आपकी? उन्होंने कहा तीन। इन्हें डेढ़ लाख रुपए दे दिए जाए। कुछ डेढ़ या ढाई ऐसे होता है।
हाँ एक एक बहनों के हिसाब से।
एक एक बहनों के हिसाब से पचास पचास हज़ार आए। फिर एक और आता है कि मेरी माँ का ऑपरेशन होना अब भाई माँ, और माँ मैं भी बहुत प्यार करता हूँ अपनी अम्मी से।
हाँ।
माँ इनके लिए पूरा। अब भाई अपनी माँ से कहिएगा कि वो हमें दुआ दें और उनका एक बेटा यहाँ ज़िंदा है।
हाँ।
पिक्चर के असर था ही।
हम्म।
स्टार न्यूज़ में थे, एक लड़का था, नाम नहीं लूँगा, एडिटर है अभी, वीडियो एडिटर। तो हफ़्ते भर ज्वाइनिंग के थे और वो ना हाथ मत काँप रहा था, उसको बुखार टाइप था कि क्या हुआ तुम्हें? तो उसने कहा कि सर, उसके फादर एक्सपायर किए थे, दो तीन महीना हुआ था। उसने कहा मेरी मॉम हमको फ़ौरन तुम जाओ और जब तक सब कुछ सही नहीं होता तब तक तुम ऑफ़िस मत आना। और सुनो, दस परसेंट इसकी तनख्वाह और बढ़ा दो और कोई सैलरी नहीं कटेगी। और हाँ, अपनी माँ से कहना कि उनका दूसरा बेटा भी ज़िंदा है।
हम्म। खान China Amitabh Bachchan mode.
Mode में थे और दे दिए, कर दिए। तो बच्चन साहब का उसमें जो था ना, और बेस्ट तो वो था कि आज इतनी भी मयसर नहीं मैं खाने में
आज इतनी भी नहीं मैं खाने में जितनी हम छोड़ दिया करते थे
छोड़ देते पैमाने में।
पैमाने में।
पैमाने में।
और वो सीन जो था ना, उफ, उसी मुंशी जी उसी दिन निपट गया ठेले में।
यार वो कोविड के टाइम में बड़ा यही ये शायरी याद आता था।
यस।
दारू नहीं मिलती थी तो।
और वो ना, <laughs> लेकिन एक चीज़ बताऊँ, जब अमिताभ बच्चन मंदिर पे ऐसे सर रख के लेटे हैं, एक शराबी जा रहा है, उसकी देसी बोतल की शराब गिर गई बोतल, और एक पे बचा, बच्चन साहब ललच रहे हैं, मुंशी जी को देख रहे हैं।
हाँ बॉटल वही। हाँ एक पैक बचा रहता है उसमें।
I can relate to that scene, you know.
अरे यार।
वही वही।
ठीक है,
को, को, कोविड में मेरे भी बॉटल में इतना ही बचा था।
ठीक है, सुनो तो, लेकिन कसम से आप उस सीन को दोबारा देखना,
ये जो चेहरे पे तरलता है ये पता नहीं ये जूम होगा कैमरे से कि नहीं।
ठीक ना। अमिताभ बच्चन जब उस बोतल को उठाते हैं और सोचते हैं, जिस तरीके से खोलते हैं ना, बहुत कोशिश की मैंने, नहीं खुला, खट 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 खट, और फिर बैठ करके फेंक करके, फिर सुबह वो मयूर आता है चाय वाला कि साहब आपको याद है आपने मुझे पैसे दिए थे।
हाँ, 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 उस हाँ चाय वाला।
बच्चन साहब ने बहुत पैसे बांटे उस पिक्चर में अपने बाप के प्राण के, हाँ, खुद खूब बांटे प्राण के।
प्रोड्यूसर के थे ना खुद के नहीं थे।
और बेस्ट सीन, जिस घर में मोहब्बत नहीं वहां मोहब्बत की मूर्ति की ढिचके आओ ढिचके आओ, झालर मूर्ति सब ताड़ के गिरा दी नीचे।
हाँ। क्या हाँ हाँ। लेकिन बच्चन साहब शराबी क्यों बने वो आप बताया नहीं।
बच्चन साहब साहब क्यों प्राण
नहीं क्यों? क्योंकि बचपन में जब वो चीखता था तो आप कहते थे दो चम्मच बरांडी पिला दो।
मुंशी जी, मुंशी
जब वो खांसता था तो आप कहते थे दो चम्मच बरांडी पिला दो।
बरांडी पिला दो मुंशी जी प्राण, यस।
आज वही दो चम्मच शराब की बरांडी शराब की बोतल बन गई है।
<laughs> वहाँ से शराबी बनते
वो मस्त ही था यार खूब करते थे।
बहुत मस्त यार, बहुत ही कूल था, बहुत ही कमाल की मूवी है वो।
हम्म।
और उसमें जो बेस्ट सीन मुझे लगा है, मुझे नौ लखा मंगा दे रहे वो सजना दीवाने, पूरा सिनेमा थिएटर सॉरी वो जो ऑडिटोरियम होता है पूरा बच्चन साहब बुक करके बैठे हैं और बगल में उनका बार रखा हो, मुंशी जी पीछे खड़े हैं
हाँ। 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 अकेले बैठे हुए हैं। हाँ जया प्रदा नाचते नाचते देखती है अरे ऑडियंस तो है ही नहीं अकेले एक आदमी बैठा हुआ है।
नाचते हुए। तो बच्चन साहब यूँ पढ़ रहे हो कि हम तो आपकी अदाकारी देखने आए थे, हमें क्या पता था कि हमें अदावत
नहीं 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 हम तो आपका हौसला अफजाई करने आए थे आपने तो हमें जलील करके रख दिया।
जलील कर कुछ बोलते हैं,
क्योंकि वो बोल देती है कि आप अकेले बैठे हुए आपने सारी टिकट खरीद ली जो कलाकार होता है वो तालियों की गूंज का मोहताज होता है आपने पूरा सब खड़ा अकेले बैठे हुए हो इससे बढ़िया
क्या समझते हैं अपने आप को।
हम्म।
तवायफ के कोटे पे चले जाते तो अमिताभ बच्चन को बुरा लग जाता है।
फिर उसके बाद क्या होता है, रंजीत कुछ बदमाशी करता है, फिर बच्चन साहब उसको जो घाघरा चोली पहन के नचवाए है ना,
रंजीत का एक ही काम होता ही है वैसे।
हाँ, और उसमें दारू पिलाते हैं पहले उसको खूब भरपेट ठूंस करके, फिर घाघरा चोली बना करके, और उसके बाद जैसे ही रुकता है ढिचकिया, फिर रंजीत उछलता था, डांस कर रहा होता था। बहुत ही बेहतरीन अदाकारी बच्चन साहब ने की यार।
कहाँ हम लोग मिर्जापुर से शराबी पे चले गए।
इतना बढ़िया कैरेक्टर है, सब्जेक्ट है शराब।
हाँ हाँ। देव
और सुना है
नहीं वो जंगल पे कोई फ़िल्म बढ़िया बताइए।
जंगल पे
मैं बताता हूँ ना शेरखान ये कर रहे हैं ना सबसे पहले तो पूछोगे आपने आप जुनून से ज़्यादा इंस्पायर हो गए थे क्या?
हाँ। हाँ।
<laughs> जुनून का एक गाना मुझे,
जुनून कोई फ़िल्म मैं नहीं जानता हूँ मुझे बताए।
जुनून मैं बताता हूँ आपको
जुनून
हाँ हाँ।
जुनून पहली इंडिया की मूवी थी उसमें हीरो थे राहुल राय। पहली इंडिया की मूवी थी पहली मूवी थी जिसमें शेर को दिखाया गया है।
इंसान से शेर बनते हुए,
इंसान से शेर बनने का एक फॉर्मूला था उसमें।
अच्छा।
उसमें क्या होता है कि राहुल रॉय हीरो हैं वो शिकार करने चले जाते हैं और गलती से अमावस्या के रात में एक दिन शेर को मार देते हैं।
और ऐसी मान्यता थी शेर को जो मारेगा
तो वहाँ उनको श्राप लग जाता है जो मारेगा वो खुद शेर बनेगा।
शेर बन जाएगा।
आत्मा आ जाएगी उसमें। पूजा भट्ट थी और वो
पूजा भट्ट
नहीं कन्वर्ट हो जाएगा
जो दूसरे अविनाश
अविनाश बधावन
शेर में।
बधावन,
अविनाश बधावन।
हाँ।
<laughs> तो तो उसमें क्या होता है कि हर अमावस्या के दिन फिर राहुल रॉय रात को शेर बन जाते थे।
बहुत ही बढ़िया मूवी थी।
ये महेश भट्ट का डायरेक्शन
अच्छा। तो वो कपड़े पहन
प्रेम
मूवी है।
के या एक्चुअल
प्रेम प्रेम प्रेम।
प्रेम प्रेम।
वो कपड़े उसका वो वीएफएक्स
वीएफएक्स उस वक्त जैसे भी यूज़
लेकिन आपको पता है
हाँ हम्म।
किया था बट उस वक्त था कि वो जो मेकअप करने के लिए राहुल राहुल रॉय को ना आठ आठ घंटे कराया जाता था
आठ आठ घंटे, यस,
हम्म।
है ना? वो उस वक्त उस समय बड़ा ये चर्चित मूवी थी।
और जब उनका जो लास्ट में फुल टाइगर बनता है वो वो सत्रह घंटे का मेकअप था उनका, और यूजुअली एक शॉट को देने में आठ घंटे का मेकअप लगता था।
टाइगर बनता हम्म। अभी अब क्या होना क्या वीएफएक्स है तो बहुत चीज़ें ईजी हो गई।
हाँ
अभी रिसेंटली ना एक वरुण धवन की मूवी आई थी भेड़िया करके।
हाँ, वो फटाफट।
वो सेम स्टोरी है सेम स्टोरी है बस उसका रिफाइंड वर्जन है जुनून
हम्म।
लेकिन उस देखो भेड़िया में ना जुनून में प्यार था, पूजा भट्ट अधूरी अधूरा प्यार उसका भी रह जाता है।
का ही है। हाँ। हाँ हाँ।
हम्म।
उसका एक गाना था, वक्त कटे नहीं कटता है, सुने हो, तेरे बिना मेरे साजना।
बट वो टाइगर टाइगर करके जो मर जाती है बेचारी नहीं एक
पर आप ऐसे सोचें कि कभी ऐसे एक दिन के लिए या हफ़्ते में एक रात के लिए शेर बनने का मौका मिले?
शेर बन गया।
बन गए यहाँ से शेर का हम। आज छह बजे शेर का हम बन गए, मेरा सपना पूरा हुआ।
अच्छा अच्छा फ्राइडे फ्राइडे इवनिंग से शेर।
फ्राइडे इवनिंग से मैं शेर खान बन चुका हूँ।
शेर।
और जाली वाला नहीं असली वाला।
हाँ।
हाँ।
उसमें आ, सीन था राहुल रॉय क्लब में जाते हैं कोनो लड़की फंसती है और लड़की काहे मारता था भाई?
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
आदमी काहे नहीं? मतलब उसमें भी
हाँ।
आदमी मारो ज़्यादा गोश्त मिलेगा। लड़की उठा के ले आकर के खा जाते थे और सुबह दांत में से हड्डी भी निकालते थे।
हीरोइन। हाँ।
फिर चले उसमें टॉम साहब भी हैं।
टॉम एल्टर है हाँ हाँ।
टॉम साहब भी उसमें छोटा सा रोल है उनका। और मारने के लिए फिर सब कुछ होता है अमावस की रात को मारना है। राहुल रॉय ने अच्छी एक्टिंग की है। और अविनाश बधावन जिनकी हम बात की एक ज़माने में बड़े फ़िल्में आई थी उनकी बलमा।
यस। बलमा।
अरे इसका जो टाइटल सॉन्ग था ना वो मेरे ज़माने का था।
क्या था?
अगर ज़िंदगी हो तेरे संग हो बलमा।
हाथों पे लिख दिया गोरी बलमा का नाम है ना।
और एक गाना एक मूवी और आई थी अविनाश बधावन की जिसमें आ, वो
गीत दिव्या भारती वाली।
एक और थी बताओ।
आप जो मेरे मीत ना होते ऑटो पे मेरे गीत ना होते।
मेरे गीत ना नहीं एक और अच्छी गानी थी जो मंदिर के किनारे बैठ के वो गाना गाता है कौन सी?
आई मिलन की रात।
यस
ये देखो ये इंसाइक्लोपीडिया इधर बैठा है।
यार तुम बैठो मेरे साथ भाई।
<laughs> नहीं इनके साथ कहिए बैठना है।
हम मतलब बैठना साले को लेके और कसम बता रहे मज़ा आ जाएगा।
अच्छा आए आई मिलन की रात कभी अलग स्टोरी था उसमें वो सांप बन जाते थे जुनून में शेर बनते थे।
यस और ये सांप बन जा।
आई मिलन की रात में वो होता है कि किसी
कितने दिनों के बाद है आई सजना रात मिलन की।
हाँ वही।
यार कैसे पहले लिरिक्स बेस्ड
आगे आगे तुम कंटिन्यू करो।
हाँ अब हमसे ना सही जाए।
सही जाए जुदाई हाय। और ये मोहम्मद
खतरनाक है।
जुदाई ना सही जाए ये क्या है?
और गाना था भाई जुदाई मतलब मिलने के लिए तड़प रहा है वो।
जुदाई हमसे ना सही जाए जुदाई।
मत रो मेरे दिल।
मत रो मेरे दिल चुप
आज यार ताऊ नहीं है एकदम उच्छृंखल हो गया है तीन ताल
ऐसा लग रहा है हेड
हो जा
नियंत्रण से बाहर हो गया है।
हेड मास्टर नहीं है प्रिंसिपल साहब नहीं है।
हुआ जो हुआ। आज क्लास में बकचोदी चल रही है।
तीन ताल तीन ताल की छटा आज देखते ही बनती है। ओहो।
वो जो प्यार में होता है।
सही है।
यार तुमने
आज लौंडे बैठ गए हैं भैया।
लौंडे बैठ गए सही बात है।
तुमने मेरे ना आज कुरेदा है
टेक ओवर
आज फ्राइडे नाइट आप करोगे।
आठ सौ रुपये तुम दोगे आज।
हम क्यों देंगे? आप तो
जो माल लगेगा रात में भाई कुरेद के तुम जा रहे हो इलाज में दवा का पैसा तुम ही दोगे ना। और कुरेद दो आज मिलन की रात बलमा।
आ, लाल लाल दुपट्टा मलमल का।
नजराना साजन का प्यार। लेकिन उसका सबसे अच्छा गाना जो मुझे लगा था पहली टेली फ़िल्म थी वो बाय the way लाल दुपट्टा मलमल का पहली टेली फ़िल्म थी गुलशन कुमार ने डायरेक्ट की थी।
हाँ। हाँ। गुलशन कुमार गुलशन कुमार वो कर रहे थे।
उसका ना जाने क्यों मैं बेकरार तुम बच्चे पैदा भी नहीं हुए थे
ने क्यों मैं बेकरार? इसको पता ही नहीं।
हाँ नहीं नहीं नो आइडिया नो
पैदा ही नहीं हुए थे। तुम पैदा भी नहीं हुए थे
आ,
अरे ठीक
यार तब ये।
वो भी थे हम न
है कर लिए। मैं यहाँ आपकी हौसला अफजाई करने आया था आप तो मुझे
नहीं पहली टेलीफिल्म
तुमने रख तो ली तस्वीर हमारी।
जलील कर रहे हैं।
तुमने रख तो तस्वीर हमारी।
रख तो तस्वीर।
पता है हमारे जनरेशन में इधर मीन वाइल मेरे दिमाग में गाना चला गया हमारे नहीं
बैठ पे जोरों में तेरा हैप्पी बर्थडे मनाएँगे।
अच्छा अभी अच्छा एक
क्रेजी किया रे।
आह आह।
हाँ एक बट एक बार में इतने सारे गाने आज वाले लड़के बता भी नहीं सकते
बता ही नहीं सकते।
नहीं बता
क्योंकि उतने गाने ही नहीं हिट हैं फट से।
हम्म।
सुने ही नहीं है।
अभी एक गाना भी जो है मैंने वो सोचा कि ये मैं सुन
बलमा में ऐसा जुल्का भी थी।
आयशा जुल्का
गाड़ी में सुन रहा था वो गाना तो मुझे लगा ये तो नितिन गडकरी का गाना है। वो कह रहे हैं सड़कें बिछावांगे गली गली। फिक्स है।
हाँ।
बिल्कुल। बूंद पानी की तन पे गिरे।
हाँ।
क्या गाना था जुनून का यार। बहुत ही बढ़िया।
आ जाए वापस आए।
जुनून।
हाँ वापिस कहाँ से आया? आज तुमने तीन टॉपिक छोड़ा है बॉस। पहला दम किया हुआ पानी दबा के चला शराबी बच्चन साहब का। दूसरा वाइल्ड लाइफ जुनून लिया।
देवदास।
तीसरा मेरे जो टाइम फ्रेम में
ओह।
हाँ।
गाने आते ताऊ होते तो और, और मज़ा क्योंकि ताऊ मुझसे चार पाँच साल ही बड़े हैं।
ना।
हाँ।
आपकी कितनी उम्र है?
नहीं ताऊ ज़्यादा बड़े होंगे आपसे।
मैं फोर्टी हो गया।
फोर्टी ठीक है छः साल फिर भी हम तुमसे बड़े हैं। समझ गए? तो ऐसा जुल्का भाभी।
अरे मामा नीलम को देखो देखो तुम्हारी मामी। मैं ऐसे मीना सिखा में नीलम नाच रही है चित्रहार में मामा बोले देखो तुम्हारी मामी।
मैं यार नीलम की मूवी थी।
हमारे पारिवारिक पुरुषों का सिनेमा के साथ जो एकदम से परिवार निकल के बाहर चला जाता था।
हाँ।
यार नीलम की और आमिर खान की एक मूवी थी। टिप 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 बारिश शुरू हो गई।
हाँ अफसाना प्यार का हाँ, शुरू हो गए।
आज के मौसम में अगर लगा दो और गाड़ी चल रही हो तो मज़ा आ जाए गाना बज रहा हो।
हाँ।
हम्म,
आहा।
नीलम वाज गुड।
खैर दूसरी एक मूवी आई थी जंगल पे काल।
खो गए बेचारे। वो तो बहुत बाद में 2004-5 में
हाँ
हम्म।
आए थे हम शाहरुख खान।
उस मूवी में अजय देवगन थे जो भूत बने हैं ठीक है पता नहीं क्यों भूत बने भाई।
भूत बने।
वो भी किसी शेर को मार देते उनमें आत्मा चली आती है शेर इनको मारता है वही मतलब
वो नहीं शेर को मारते हैं शेर इनको मार देते हैं। शेर भी नहीं मारता गाँव वाले मार देते हैं।
ये बेसिकली शिकार कराते थे गाँव वालों ने घेर के इनको पेल दिया खत्म हो जाते हैं फिर वो और हर बात पे काली तो बस कहता रहता है काली तो बस कहता रहता है।
हाँ।
और जितने उसमें जॉन अब्राहम हाँ जॉन अब्राहम है उसमें जब उसने चिल्ला रहा है मतलब बहुत ही खराब बहुत ही वाहियात किस्म का विवेक ओबेरॉय हर बात पे इसे तो मैं जान से मार दूँगा।
जंगल सुनसान है शेर भूखा है साहब। हाँ। बहुत खराब बहुत खराब मूवी है भाई बहुत खराब मूवी है। विवेक ओबेरॉय है उसमें मतलब जान तुम्हारा।
हर बात पे विवेक इसे मैं जान से मार दूँगा। और कॉर्बेट के भाई साहब
कॉर्बेट में शूट हुआ है क्या?
एक सीन उसमें जो दिखाया जिसमें जिम कॉर्बेट है ना?
जिम कॉर्बेट अगर ज़िंदा होते ना नहीं नहीं जिम कॉर्बेट ज़िंदा होते तो टाइगर इन सबको मार देते।
<laughs> नहीं उसमें जो एक सीन है जो चार पाँच शेर जो आ जाता है जीप के पास।
वाहियात मूवी वीएफएक्स आया था।
अच्छा वीएफएक्स है वो।
वीएफएक्स था।
आपने जो एक बार फ़ोटो दिखाया था ना अपना जिसमें कि शेर दिख रहा है।
वो मैंने खींचा ओरिजिनल है बॉस। वो वीएफएक्स आए थे उसमें विवेक ओबराय जी इसको तो मार दो ना टेरे टाइगर लपेट देता।
<laughs>
चार शेर देख लेता ना शूटिंग बंद हो जाती भाग जाते।
नहीं।
इन्होंने बफर जोन में शूट किया था टाइगर कॉर्बेट नेशनल पार्क के।
हम्म।
कुछ सीन ढिकाला चौड़ के हैं जहाँ पे जिप्सी उप्सी जा रही बट मोस्टली जंगल से बाहर था क्योंकि जंगल में कर ही नहीं सकते
अच्छा।
हम्म हाँ।
कोर एरिया में। और दूसरा कि इसमें दिखा रहा है कि नहीं नहीं तीनों टाइगर तीनों टाइगर जू के थे।
यार लेकिन वीएफएक्स नहीं है मेकिंग मेकिंग देखा है मैंने उसमें। हाँ।
जू के होंगे वो नहीं पता हाँ।
चार तीन या चार टाइगर थे और वो वीएफएक्स के थ्रू उसमें प्रेजेंट किया, वो जंगल नहीं था।
अच्छा जंगल नहीं था ये नहीं पता लेकिन ओरिजिनल टाइगर के साथ शूट किया है।
लेकिन वहाँ पे इस इस फ़िल्म के टाइम पे रामनगर में मतलब हुई अच्छी बात यह कि ये फ़िल्म पूरी, पूरी शूटिंग कॉर्बेट के अराउंड हुई है तो वो लुक एंड फील दिया है लेकिन स्टोरी बहुत ही वाहियात बहुत ही वो इस काल काल में हम तुम करे धमाल।
हम्म। हाँ। हाँ वो ठीक है। अग्री हाँ। बहुत बकवास बहुत बकवास मूवी है।
और हाँ उसमें जा रहे हैं गाड़ी से एक बंदा पिस्तौल रखा का मरा खरगोश।
हाँ। हाँ।
याद है सफ़ेद के खरगोश के पीछे दौड़ता है वो मरता है और हर किसी को अजय देवगन ही मरवा रहा होता है और हर बात एक काली तो बस करता है कहता ही रहता है।
हाँ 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 हाँ। काले।
यही डायलॉग था और जॉन अब्राहम
हाँ।
इस इस गाने में शाहरुख है ना सिर्फ़ गाने में ही है
सिर्फ़
हाँ एक गाने के लिए।
ना उतना ही हाँ।
गाने वही है वो पहली बार आई थिंक उसके साथ भी किया है ये। मलिका मलाइका अरोड़ा और शाहरुख खान छैया
अच्छा।
छैया छैया
छैया के बाद पहली बार इसमें आए थे साथ में एक बार।
और एक और फ़िल्म में शाहरुख खान एक गाने में मर भी जाता है वो कौन सी मूवी थी यार?
अरे यार शक्ति।
शक्ति क्या वाहियात मूवी थी भाई। नाना पाटेकर ने अच्छी एक्टिंग की थी।
नाना पाटेकर अभी आए थे गेस्टिंग में तो बता भी तो रहे थे उस
हम्म हम्म
उन्होंने अच्छी एक्टिंग की और वो फ़िल्म बहुत ही वाहियात संजय कपूर थे और करिश्मा कपूर।
मूवी के बारे में। हाँ उनकी एक्टिंग अच्छी थी बहुत खराब मूवी थी हाँ।
हम्म।
तुमको नहीं पता होगा तुम पैदा नहीं अच्छा जानते हो ठीक है।
अरे यार शक्ति जानता हूँ मैं। शक्ति तो
पुरानी वाली शक्ति तो नहीं जानते होगे।
शक्ति जब आई थी ना ए, ए, एक एनेक्डोट बताता हूँ उसमें
पुरानी नहीं ये वाली।
पुरानी शक्ति।
हाँ पूरा शक्ति जब आई थी ना तो शक्ति के साथ एक मूवी आई थी गुनाह जिसमें ये गाना है ना हमने तुमको दिल दे दिया ये भी ना पूछा कौन। तो फ़िल्म रिव्यू जब आता था ना तो उसमें लिखा हुआ था दोनों पिक्चर बहुत बंडल थी तो उसमें रिव्यूअर ने लिखा था कि शक
बहुत दिन बाद बंडल सुने हैं यार।
गुनाह देखने के लिए बहुत शक्ति चाहिए और शक्ति देखना बहुत बड़ा गुनाह है। <laughs> वो इतनी खराब दोनों मूवी थी।
एक दौर था सिनेमा का यही टाइम था जहाँ पे वाहियात से वाहियात मूवी आई।
हाँ हाँ यही चार पाँच के आसपास
हम्म।
बस।
एक से एक।
नहीं सिनेमा मेरे ख्याल से दिल चाहता है जैसी मूवी जब आनी शुरू हुई तो सिनेमा के स्तर नाइन्टीज लेट नाइन्टीज़ की मूवीज़ तो बहुत ही ख़राब थी अर्ली नाइन्टीज़ की।
हाँ बहुत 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 बहुत।
तूफ़ान जादूगर और इस तरह की मूवीज़ आती थी बच्चन साहब ने क्या ही क्या उस टाइम पे।
हाँ पुरानी शक्ति हम लोग बोलते थे वो पुरानी शक्ति में अमिताभ और Dilip.
बट अपने को एक अच्छा फ़ायदा ये है कि जुनून काल ये सब बेकार है। शेर खां जेन्युइन है खान चाहिए शेर खां है। इसमें उसमें रूप नहीं बदला है तीन ताल तो पहला
हाँ
हाँ।
प्यार है जो पूरा रहेगा।
हाँ। हम्म।
हाँ वो तो है ही वो तो इस स्पिन ऑफ़ है।
अपना वाला अधूरा रहेगा ये वाला पूरा स्पिन ऑफ़ है ये बस।
ठीक है।
एक सेगमेंट है जिसको हमने अलग कर दिया बस इतनी सी बात
हम्म।
हाँ ठीक है।
है।
बिजार खबर की ओर बढ़ते हैं।
हम्म।
हिंदी के मशहूर कवि और साहित्यकार हैं नरेश सक्सेना उनके साथ साइबर क्राइम हो गया। गोमती नगर के रहने वाले हैं वो लखनऊ गोमती नगर।
लखनऊ में जी।
तो जालसाजों ने उनको नकली सीबीआई अफसर बन करके जो है संपर्क किया और फिर अपने ही घर में digital arrest कर लिया उनको। छः घंटे तक नरेश सक्सेना एक कमरे में बंद रहे। उनसे ज़रूरी दस्तावेज़ और कुछ बैंक खातों की जानकारी भी ले ली। हालाँकि परिवार के सदस्यों ने ऐन मौके पर पहुंचकर इस ठगी को नाकाम कर दिया।
इस दौरान आरोपियों ने उनसे शायरी और कविताएँ सुनी और बांसुरी भी बजवाई। नरेश सक्सेना ने सोशल मीडिया पर अपने साथ हुई इस घटना का ज़िक्र किया, जिसके बाद मामला प्रकाश में आया और उनको व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल आई थी सात जुलाई को करीब दोपहर तीन बजे और उसने खुद को सीबीआई का इंस्पेक्टर रोहन शर्मा बताया और बोला कि क्या आपका आधार कार्ड खो गया है?
शर्म नहीं आई इनको अपनी बेइज्जती कराते। उस
तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, बोले नहीं, आपका आधार कार्ड से जो है मुंबई में एक बैंक खाता खुला है जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है और आप पे केस तो दर्ज हो ही गया है, आपका जो है अरेस्ट वारंट भी जारी हो चुका है। तो digital arrest में पता है क्या करते हैं? कि कुछ वीडियो कॉल जैसी चीज़ होगी जिसमें आपको थ्रू आउट प्रेजेंट दिखना है।
हम्म।
वो कहते हैं अगर आप यहाँ से एक मिनट के लिए भी हटे तो आप तुरंत अरेस्ट हो, हम आप हमारी आँखों के सामने रहो।
हम्म।
तो उसमें फिर आदमी उस उनसे करवा चाहिए, रूम लॉक करके आइए, वीडियो कॉल पे हो तो आपके सामने लॉक
हम्म।
ये ये
करेंगे।
हम्म।
पेशे से क्या है?
वह कवि हैं, साहित्यकार हैं।
कभी हाँ।
नहीं होना चाहिए।
हम्म।
हम्म खैर कभी हो सकता है मुगालते में जी रहा हूँ कि ये भी
और
मिर्ज़ा।
कविता है।
फिर उनसे पूछा कि आपका पेशा क्या है, तो उन्होंने बताया मैं कवि हूँ। तो बोले मीर और फैज़ के शेर सुनो,
वाह
ओहो
शौकीन आदमी था जालसाज।
वाह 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 वाह।
शौकीन हाँ।
फिर अपनी भी कविताएँ उनसे सुनी कि आप क्या लिखते हैं, उनसे बांसुरी भी बजवाई गई। उनसे ये भी कहा गया आप बुज़ुर्ग हैं, भले आदमी लगते हैं, पिता समान है, आप जल्दी छूट जाएंगे, थोड़ा कोऑपरेट कीजिए। मतलब ऐसे इतना है कि पहली तो मुझे चीज़ ये मज़ेदार लगी कि ठगों की भी साहित्य में रुचि है और
सौम्य सौम्यता के साथ।
हाँ हाँ।
उतनी ही जितनी साहित्यकारों की ठगी में है।
हाँ।
<laughs> बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
हाँ।
लेकिन
ऐसे ऐसे कॉल तो आए होंगे, मेरे पास भी आया था एक कि आपका नंबर जो है, आपका नंबर पे, हाँ क्या,
हाँ। परसों ही आया मेरी वाइफ को आया कि ऐसा ही कि आपका आपके पिताजी ने बोला है कि यहाँ पे वो पैसे जमा करने के लिए वो अभी तक आए नहीं है आप ट्रांसफ़र कर दो समथिंग समथिंग करके।
हम्म हम्म
वाइफ ने बोला अच्छा ठीक है चलो रखो। हो गया सुन लिया।
हाँ नहीं मैं तो टाइम वेस्ट करता हूँ,
हाँ नहीं आपके वाइफ ने निशांत को तो देते ना तुम्हें कहाँ से देंगे हम पैसा?
मैं तो प्रॉपर टाइम वेस्ट करता हूँ फिर उनका अपना और उनका दोनों का मतलब फिर हाँ
हाँ। बट इसमें बहुत लोग फंस जाते हैं। ये जो केस होगा वो तो है ही।
यार अभी
मेरे भी जान पहचान में एक मेरे पुराने ऑर्गेनाइजेशन में एक लड़की थी उनके फादर फंस गए थे।
हम्म
बट उसमें इस तरह का नहीं था। आजकल क्या करते हैं ना एक और तरीका है ये ना आपको ओटीपी वाला नहीं ना वीडियो कॉल करेगा कोई।
ओटीपी वाला और न्यूड पिक्चर होगा यस
लड़की न्यूड पे न्यूड लड़की कोई ऐसा आपको वीडियो कॉल
हाँ और वो लगा
हाँ हाँ।
कर देगी और स्क्रीनशॉट ले लेगी।
देगा वो जो, हाँ हाँ
और फिर उसके बाद वो आपका फ़ोटो भेज करके कि अब
आपको ब्लैक
हाँ इसीलिए अननोन वीडियो कॉल्स या
मैं आपको ये कर दूँगी वो
नहीं।
कॉल्स भी ना उठाएं।
ना उठाए।
हम्म
तो वो उनके फादर फंस गए थे।
उस चक्कर में मैं तो इतना सतर्क रहता हूँ बताओ तिवारी इसी को ब्लॉक करके बैठे हुए थे कि पता नहीं कौन कर रहा है तो
हाँ
हाँ।
ब्लॉक कर दिए अपने प्रोड्यूसर साहब का ही।
हाँ।
तो इतना डर है लेकिन इसमें भी जैसे कुछ दिन पहले मेरे पास फ़ोन लोन चाहिए नहीं चाहिए फिर भी मैं बदमाशी मैंने कहा लोन
हाँ। बट इसमें सही में इसमें फनी बात यह है कि ये लोग जो शायरी वायरी सुना है ना एक से एक
हम्म
सौ में लेकिन वो सोचो कितना कोई फ़िल्म ऐसा है ना जिसमें बैठा के चले जैसे
है बहुत लोग हैं।
शाहरुख की मूवी थी यार बादशाह।
हाँ। हाँ।
जॉनी लीवर नहीं एक आदमी मर रहा था वो देख के प्लेन में हम्म, बैठा हुआ है पूरे पिक्चर में डरा हुआ है थ्रू आउट the तो इनके साथ भी वही हुआ कि आपको फ्रेम करके कायदे से बजा करके इनको।
<laughs> शरद सक्सेना हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
नहीं पर शौकीन क्रिमिनल्स भी मतलब हमें जैसे डेढ़ इश्किया में है ना कि विजय राज का कैरेक्टर एक शायर को किडनैप कर लेता है और कहता है शाम तक बीस गज लें।
बट होते हैं हाँ। हाँ। हाँ किडनैप कर ले। हाँ।
मनोज पाहवा का कैरेक्टर उसमें कहता है शराब ग्लास में ले पहले हरफ फिर बर्फ।
हाँ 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 हाँ।
यार पवा भी कमाल के हैं वो।
ऐसे ऐसे एक से ऐसे ऐसे चोर तरीके लोग होते हैं। बहुत लोग हैं जैसे एक बार मेरे पड़ोस के पड़ोसी के घर में चोरी हुई थी रांची में तो चोर घुसे चोरी वोरी तो किया
हम्म
खाने के सामान नहीं।
खाने का सामान लेके नहीं गए वहाँ बनाए।
वाह अपना तो
पापड़ वापड़ नमकीन स्नैक्स जो भी निकला हुआ था वो सब निकाल करके रात को छाने बनाए खाए उसके बाद गए।
हम्म
तो इस तरीके से।
यार आजकल जो आ रहा है कि चोर चोरी करने एसी के हवा में सो गया पुलिस पकड़ के ले गया।
एसी की हवा में सो जा रहे हैं हाँ।
एक और बैंक के बंदे थे जिसको एक चोर कई दिन से स्टॉक किया।
हाँ।
तो घर आए चोर पहले से अंदर था लेकिन सो गया था बेड के नीचे। तो ये अपना लेटे खराटी की आवाज़ आ रही उन्होंने कहा ये क्या हो रहा है? तो अकेले तो मैं ही हूँ घर में उनके कोई था नहीं। उन्होंने झाँक के देखा तो नीचे बंदा आराम से सो रहा था। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है पुलिस को बुलाया फिर पुलिस आई और स्वागत करके उनको ले गई।
हाँ।
हम्म
अच्छे आजकल चोरी के उस तरीके तो नहीं हो रहा है ना कि आके काट दिए मार दिए।
हम्म
हाँ।
डिजिटल में एक फ़ायदा है कि हार्मफुल है ये।
हाँ।
हम्म
हार्मफुल नहीं है मतलब इसमें हार्म नहीं है।
हाँ।
हम्म।
आपकी हारमोनी ख़राब कर देगा हारमोनियम ख़राब कर देगा कवि साहब की लेकिन हार्मफुल नहीं है
हार्मलेस है।
हाँ मतलब अनलेस जैसे ये वाला डिजिटल में हार्मफुल है जिसमें
हार्मलेस नहीं है।
हम्म न्यूड वाली बात।
प्रतिष्ठा को हानि है ना क्योंकि
हाँ।
वो वाला नहीं मैं इनकी बात कर रहा हूँ।
वो हाँ बट इसमें पैसा लेना चाहते थे ले भी लेते
हम्म।
ले लिए ले लिए
तो थोड़ा पैसा ही लेते मतलब हाँ।
बाकी
मार कुटाई नहीं किए बांधे
हम्म हाँ।
हाँ।
नहीं खुद को digital arrest मतलब फ्रेम में आप बैठे हैं खुद से अरेस्ट करके।
हाँ।
हम्म।
तो बढ़िया था मुझे लगता है कि ठीक है।
लेकिन कई बार ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस हो जाता है तो लगता है उसे बेटर मार ही लो।
हाँ
इतना <laughs> पैसा मत लो।
तो उतना नहीं
अब
हाँ।
होगा इनके।
जामतारा टाइप कर दो।
कभी अभी के पास इतना इतना
कवि हैं वो क्या?
हाँ कवि के पास
पैसा नहीं होता यार।
हाँ।
हाँ उनके पास तो दो हज़ार भी आय से अधिक संपत्ति हो जाती है।
<laughs> सिवाय वाह वाह के उनके पास कुछ नहीं होता।
<laughs> मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है।
तकलीफ़ तो तब होती है चिन्नी बाबू जब कोई वाह वाह करता है। ये भी था ना।
प्यासा में है ना वो?
हाँ
मैं दूँ भी तो क्या दूँ तुम्हें शोख नज़ारों
क्या मूवी थी
हाँ
ले दे के मेरे पास कुछ आँसू हैं कुछ आहें।
यार प्यासा।
हाँ सही है।
प्यासा क्या मूवी थी।
गब्बर भी वैसे काफ़ी रसिक था उसने महबूबा महबूबा जैसा गाना भी बढ़िया लेट के देखा बढ़िया है ना उसने।
हाँ अरे हेमा मालिनी को भी नचवाया जब तक तेरे पैर चलेंगे इनकी साँसें चलेगी।
हाँ। पाँव पे
और बियर जो फोड़ फोड़ के बोतल गिराई सरा ना गाड़ गड़ गड़ जाता था पैर में उसके।
हाँ हाँ। ये रामगढ़ वाले अपने बहू बेटियों को कौन सी चक्की का आटा खिलाते हैं?
जब तक है जाम मैं नाचूँगी।
उनकी एक कविता वैसे नरेश सक्सेना की एक्चुअली ये कविता बहुत मशहूर है। बहुत छोटी कोटेबल कोट है वो।
हम्म।
और अभी तो जब बिहार में पुल गिरे तब उसको बड़ा शेयर किया गया कि पुल पार करने से पुल पार होता है नदी पार नहीं होती।
हाँ।
<laughs> नदी पार नहीं होती नदी में धंसे बिना। तो पुल जो है पार हो गया।
हाँ सही है।
पार हो गया। पुल पार।
चिट्ठियों की ओर बढ़ते हैं, जो रिएक्शंस पहले जो इस बार यूट्यूब पे कमेंट आए हैं पहले वो ले रहा हूँ। उसमें अजय सिंह का कमेंट आया है, यार पिछली बार हमने गुलसंघ पर बात की थी, तो अजय सिंह का है, यार मैं सोच रहा हूँ कि कहीं मेरे मम्मी पापा गुलसंघ के सदस्य तो नहीं थे जो उन्होंने मेरा नाम गुल्लू रख दिया।
हाँ। वाह।
शार्क वर्मा का कमेंट है कि जय हो जय हो जय हो, तीन तालियों को सादर प्रणाम, मेरी पहली चिट्ठी है। देश के उन तेरह लाख जेईई एस्पिरेंट्स में से हूँ जिसको हिसाब नहीं अपनी सुबह का अपनी शाम का, जो दो सालों से कोचिंग आने जाने में बीत जाती है और अब भी हिसाब नहीं मिल रहा। मैं उत्तर प्रदेश के उस शहर से हूँ जिसने अनेक ब्रह्मवाक्य दिए हैं, जैसे कि तुम हो वही जिसमें जमती है दही, कानपुर से हैं। तीन ताल सुनने का प्रारंभ तब हुआ जब किसी रात इलेक्ट्रोडायनामिक्स और केमिकल काइनेटिक्स के सवालों से जूझते जूझते दिमाग का इक्विलिब्रियम बिगड़ चुका था और मन ने सोने का आदेश दिया। तभी सोते समय संगीत का चयन करते वक्त तीन ताल का एपिसोड सामने आ गया, जिसके थंबनेल में लिखा था कानपुर की चिकाईबाजी। बस फिर उठाया हेडफोन, बंद की लाइट, वॉल्यूम मध्यम करके कारवां चालू किया। सोचा था सुनते सुनते सो जाऊंगा, पर चर्चाओं पर हंसते समझते नींद चली गई। अफीम कोठी में अफीम का न बिकना, फूल बाग में फूल न दिखना, मोती झील में झील ही न मिलना, जो कानपुर का एक दृढ़ संकल्प दिखाता है कि होते हुए भी कुछ तो है, ना होते हुए भी कुछ तो है।
कुछ तो है।
पहली चिट्ठी लिखने का मन मुझे गुल की चर्चा के बाद हुआ, जब ताऊ ने कहा कि अगर आप 18 वर्ष से कम हैं तो हेडफोन्स लगा लें। पर मैं अपनी माँ के साथ खाना खाते हुए ये चर्चा देख रहा था। फिर क्या, मम्मी ने शक की निगाहों से देखा और कहा कि स्पीकर में ही सुन लो, हमें भी सुनाओ कि आजकल क्या सुनते रहते हो। बिना कुछ कहे मैंने वीडियो प्ले किया, पर पीठ पीछे उंगलियां क्रॉस्ड थीं कि ताऊ आज कमान आपके हवाले है। गुलसंग और गुलमंजन की बात जानकर मम्मी हंस पड़ी और अपनी गुल से जुड़ी एक कहानी सुनाने लगी। उन्होंने बताया कि एक बार दूर गांव की शादी में सुबह मंजन मांगने पर उन्हें गुल मंजन मिला था। पहले तो उन्होंने मना कर दिया, पर घर की एक चाची के सुझाए जाने के बाद कि ये नशीला नहीं होता, उन्होंने गुल मंजन कर लिया। उसके बाद मम्मी ने उसी शब्द का प्रयोग किया, झनझनाना, और बताया कि मंजन करते करते वो बेहोश हो गई थी। दोनों उस पुरानी याद को सुनकर हंसे और खूब बतियाए। बस यही किस्सा सुनाने के मन से ये पहली चिट्ठी लिखी। बात रही मेरे नाम की तो वो वैसे ही है, घर का नाम मेरा सक्षम है, पर ये नाम शायद अपनी जगह बनाने में सक्षम नहीं था, इसलिए घर के सभी लोग बउआ या फिर बेटू कहकर बुलाते हैं। असली नाम असली नाम तो नहीं बताऊंगा, पर हाँ मेरे नाम का कुछ हिस्सा और मिडिल नेम का कुछ हिस्सा मिलाकर शार्क बनता है, तो गुप्त रखने के लिए वही बताता हूँ। शार्क को हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, पर सुना है कि शार्क पैदा होते ही तैरने लगते हैं और मुझे भी जेई के समंदर में तैरना है। शार्क
टैंक।
<laughs> शार्क भैया कानपुर से चिट्ठी लिखे हो, बहुत जोरदार।
बहुत बढ़िया। गुल की जो बात की, मेरी अम्मी भी मरहूम, मूसा का गुल आता था, वो
हम्म। हाँ।
हाँ यार।
करती थी। और मैं
आप तो खैर हम्म।
आप भी करते थे।
नहीं, अब नहीं, उसी समय ट्राई की तो मत आ गए थे, वही वाला हिसाब था। फिर बीच में भी एक बार मैंने कोशिश की अभी एक डेढ़ महीने पहले।
अब मैंने देखा नहीं बहुत दिन से गुल का डब्बा भी नहीं देखा।
नहीं नहीं, एक दिन ताऊ ताऊ एक बार
अब मिलता है?
ताऊ ने पिछले में बताया मिलता है।
गुल मिलता है अभी?
हाँ, मिलता है नहीं, ताऊ ही लाए थे,
चाहने वालों के लिए सब मिलता है।
अच्छा वो हाँ।
चाहने वाले ताऊ ही लाए थे कि देखें, हम कह रही तो क्या चीज़ है।
हाँ।
आपको इलाका खोजना है, वो दुकान खोजनी है।
हाँ, मूसा का गुल आता था।
हाँ सही है।
तो बहुत शुक्रिया, ये अच्छी बात लगी कि इस बहाने माता जी को एक पुराना किस्सा याद आया और आप दोनों उसको साझा कर पाए, उसका आनंद ले पाए।
मौसम। गुलाब मार्ग का भी गुल आता था बिहार में भी मिलता
हाँ।
नूर का गुल।
था सब अलग अलग।
हम्म। कार्तिक जोशी ने लिखा है, नेता नगरी से ज़्यादा मज़ा अब तीन ताल देखने में आता है, क्योंकि यहाँ पर हास्य है, व्यंग है और विभिन्न विषयों की जानकारी है। ताऊ और सरदार की जोड़ी को जय हो जय हो जय हो। आनंद मार्क्रम का कमेंट है, आज मैं भी हिम्मत करके स्वीकार करता हूँ कि हॉस्टल में दो साल तक गुलसंघ का सदस्य रहा, हालाँकि अब हर तरह के गुलगुले से कोसों दूर हूँ। <laughs> तबला चतुर्वेदी की चिट्ठी है।
वाह,
ताऊ सरदार खानचा को मऊनाथ भंजन निवासी तबला चतुर्वेदी की ओर से जय हो तड़क धिन।
जियो गुरु।
इन्होंने लिखा नहीं पर मैंने जोड़ लिया।
अरे तबला बहुत बढ़िया गाता है यार।
कुछ भी बकबक नहीं करूंगा, सीधे मुद्दे पर आता हूँ, हरी डाल पर बैठा हूँ, चुपड़ी रोटी खाता हूँ।
खाता हूँ।
ताऊ के कॉफ़ी वाले ट्वीट से एक किस्सा याद आया तो सोचा इधर उछाल देता हूँ, कैच कीजिए। ताऊ ने ट्वीट किया था ना कि कुछ
कैच
हाँ कुछ शॉप्स ने
कुछ शॉप्स ने लोगों को
क्या
कि कॉफ़ी
कन्विंस कर दिया कि कॉफ़ी
कि चार सौ रुपये की
तीन सौ चार सौ का मिलती है।
तीन सौ चार सौ की होती है। अभी अभी हाल ही में स्नातक की शिक्षा पूर्ण हो गई हिंदू कॉलेज से। इसमें जो अंतिम परीक्षा थी वो थी दस जून को, फिजिक्स का पेपर, आता जाता कुछ नहीं। एक दिन पहले रात में तीन बजे तक जाग कर कई सवालों को रगड़ पीस कर ठोक बजाकर दिमाग में पेनिट्रेट कराया, पाँच बजे उठकर दोहराया भी, फिर कॉलेज जाकर नौ बजे से तीन घंटे का पेपर किसी प्रकार सवा घंटे में निपटाकर जैसे तैसे जान छुड़ाई। पेपर कठिन था या कहें कि कम तैयारी के कारण कठिन लग रहा था, पर जैसे तैसे ठीक हो गया। पेपर समाप्त होने पर सभी बच्चे अपार हर्षोल्लास का अनुभव कर रहे थे, चूंकि अंतिम सेमेस्टर का अंतिम पेपर था, प्रसन्नता चरमोत्कर्ष पर थी। कॉलेज का अंतिम दिन होने के कारण हम तीन मित्र अपने प्रिय गुरुजी से भेंट करने गए। गुरुजी की कॉलेज में नियुक्ति हम लोगों के प्रवेश के साथ ही हुई थी। हम उनका पहला बैच थे, इसलिए गुरुजी के साथ भी हमारा लगाव है। गुरुजी हमें ट्रीट देने के लिए सीसीडी लेकर गए, वो भी अपनी कार में बैठा कर। देर तक बातें हुई। गुरुजी ने अपने कॉलेज जीवन के किस्से सुनाए। हमने कोल्ड कॉफ़ी ग्रहण की। जैसे सैलून में नाई के डी टैन करा लीजिए कहने पर मना करना कठिन होता है, वैसे ही काउंटर पर हमसे कहा गया ये वाली इतनी अच्छी नहीं है। फिर कॉफ़ी फ्रैप या फ्रैपे ले लीजिए सर, I don't know उसका प्रोनाउंसिएशन क्या, हाँ कॉफ़ी फ्रैपे ले लीजिए सर, ठीक है, स्ट्रॉन्ग कर दूं, कर दो, हेजलनट डाल दूं, डाल दो।
फ्रैपे।
ये सब प्रपंच करने के बाद प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा कुछ साढ़े तीन सौ, चार सौ की कॉफ़ी ग्रहण की गई। ग्रहण तो कर ली, लेकिन उस कॉफ़ी ने दो दिन मेरी नींद पर ग्रहण लगा दिया। एक दिन पहले भी कम सोया था, शरीर तो सोना ही चाह रहा था, परंतु कैफीन विरोध कर रहा था। शरीर में नींद और कॉफ़ी का युद्ध होने लगा, दिमाग में इंजन चलने लगा। अगले दो दिन में मुश्किल से दो चार घंटे सो पाया। तीसरे दिन मऊ के लिए ट्रेन पकड़ने के बाद ट्रेन में झूला झूलते ही अच्छी नींद आई। उस दिन के बाद अब तक कॉफ़ी नहीं पी है। आगे निकट भविष्य में पीने का विचार नहीं है। निष्कर्ष, चाय कॉफ़ी से बेहतरीन है। अपने लिए नेस्कैफे ही ठीक है। सीसीडी और Starbucks is not my cup of coffee. Train में मस्त नींद आती है। बाकी आम का सीज़न चल रहा है, इसलिए एक निष्कर्ष और तीन तालियों के मीठे विवाद के लिए दशहरी आम सर्वश्रेष्ठ है। आज के लिए इतना ही कॉफ़ी है।
बिल्कुल I agree.
जय हो, विदा पुनर्मिलाएं।
I disagree मालदा.
तमला चतुर्वेदी, तबला चतुर्वेदी, डॉक्टर रामलाल की गली, निजामुद्दीनपुरा, मऊनाथ भंजन, उत्तर प्रदेश।
जियो तबला।
देखो ऐसा है कि दशहरी पे कुछ बोल देंगे तो विवाद हो जाएगा।
देखिए मालदा के
हाँ लेकिन अब
पहले हम उसको आम आम पहले साबित करें उसको, तब कहें।
मालदा के <laughs> मालदा के आगे हमको कुछ नहीं दिखता है।
अरे हमको दशहरी पसंद है।
लंगड़ा जिसको आप मतलब मालदा करें उसको हम लंगड़ा कहते हैं, तो आम वही होता है भैया, बाकी सब।
हाँ हाँ यहाँ पे लंगड़ा बोलते हैं।
रहने देते हैं। ये सवाल भी मेरे साथ चला जाएगा।
एक और जोक आया पर वो भी कट जाएगा तो छोड़।
कट जाएगा।
सौम्या सिंह की चिट्ठी है। तीन ताल के तीनों धुरंधरों को नमस्कार, परंपरा अनुसार जय हो।
जय हो।
इतनी सुंदर प्रस्तुति और बेमेल से लगने वाले सिरों को जोड़ना, इस पूरे प्रक्रम को कितनी भी देर तक सुना जा सकता है, इसके लिए धन्यवाद। अभी सभी उपाख्यानों को तो नहीं सुना है, फिर भी चिट्ठी लिखने से खुद को रोकना आनंदित नहीं कर रहा था, इसलिए इलाहाबाद के जॉर्ज टाउन मोहल्ले में बरसात को जोहते हुए ये चिट्ठी लिख रही हूँ। लगभग दशक बीतने को है स्कूल छोड़े हुए, लेकिन अब स्कूल जाते बच्चों में अपने समय में स्कूल जाने के टाइम होने वाली हल्ला या खुराफातें नहीं दिखती, ना ही उनको कभी आपस में कक्षागत विषयों पर गहन चर्चा करते हुए दे, देखने को मिलता है। लगता है कि इतना जल्दी ये इतना बड़ा बदलाव कैसे हुआ। खैर, अब किस्सा गोई का दौर ख़त्म सा हो गया है और पंद्रह सेकंड के रीलों में तमाम संवेदनाएं सिमट गई हैं। अब अम्मा, चाची, मामी, फुआ, दादा, चाचा बुजुर्गियत की दहलीज पर कदम रख चुके हैं। रख रहे लोगों से उनके संस्मरणों के किस्से बढ़ा चढ़ाकर सुनने को नहीं मिलते। गांव हो या शहर, लोग बात करते हैं पर बतियाते नहीं हैं। इन सबों के बीच पॉडकास्ट नामक एक यांत्रिक मंच पर लोगों को सुनकर के काम चल रहा है, जिससे बतकही बकैती के कोटे को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं और ये थोड़ी इन्फॉर्मेटिव भी हो जाती है। आप सबका बहुत धन्यवाद। सौम्या सिंह, इलाहाबाद।
थैंक यू
बस। <laughs> अरे मोबाइल ही चला लीजिए पहले। ये क्या, ये कॉफी लेके
वही तो बोल रहे
नहीं एक्चुअली हम किसी को लिख रहे थे thank you
इससे ज्यादा तो आदमी स्टारबक्स में बोल देता है।
हैं। नहीं वो स्कूल वाली बात ठीक बोली कि बहुत जल्दी हाँ ये लोग उतना ज़्यादा हाँ नहीं होता।
है ना सौम्या? हाँ मैं भी नहीं देखता हूँ स्कूल की चीज़ों पर डिस्कस करते हुए। हाँ, ज़्यादातर डिस्कशन हो रहा है यूट्यूबर्स के बारे में, कंटेंट के बारे में, इन्फ्लुएंसर्स के बारे में।
हाँ इन्फ्लुएंसर्स के बारे में हाँ वही है।
ओ भाई तूने वो देखा?
स्कूल में मा, स्कूल में हाँ मास्टर्स आपको मारेंगे वो वाला बात नहीं आजकल होता है।
हाँ।
कॉरपोरेट नुगरा की ओर से सप्रेम चिट्ठी, अगर मैं सही पढ़ रहा हूँ तो। हाँ, नुगरा यानी जो जीमण में खाने के बाद दोने की फेंक के मार दे या जो ऑफिस आकर नाश्ता करता हो तो उसको नुगरा कहते हैं, कॉरपोरेट नुगरा। तीन तालियों की जय हो। बहुत देर से ही सही परंतु तीन ताल को देखने सुनने का सौभाग्य मिला। खानचा ताऊ और सरदार को राजस्थान से राम राम। शहर बताने से पहले एक किस्सा साझा किया जाए। एक बार मेरी सीनियर कलीग ने पूछा कि तुम किस शहर से हो। दो अक्षरों का नाम सुनते ही जवाब आया, ओ दैट सुसाइड प्लेस। थोड़ी हैरानी हुई सुनकर आ, आज तक मैं संशय में हूँ। ताऊ की उम्र खानचा के कालजयी किस्सों से मेरी कोई समानता नहीं है, परंतु बीच में बैठे सूत्रधार की टप्पे वाली हंसी के साथ जरूर है। कुछ दिन पहले ही शुरुआत की है सुनने की और ऐसा चस्का लगा कि पूछिए मत। धीरे धीरे पुराने एपिसोड्स निपटाए जा रहे हैं। पिछले एपिसोड में सरपंच को देखकर अच्छा लगा। भूत प्रेत भगाने वाले बाबा और पिछले एपिसोड के एक छोटे से अंश पर कुछ साझा करना चाहूँगा। सरपंच द्वारा भीड़ के उदाहरण के तौर पर कोटा की भीड़ भी शामिल हुई। इस वर्ष कुछ तीस प्रतिशत कम भीड़ जमा हुई है कोचिंग संस्थानों में। कारण गौर करने लायक है। एक बड़े संस्थान ने बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश में कभी संस्थान नहीं रखे, लेकिन एक नए वायरल संस्थान ने अपनी शाखाएं खोली तो उन तो उन शहरों में बड़े संस्थान को भी जाना पड़ा। दूसरा मुख्य कारण, क्या बच्चों या पेरेंट्स की सजगता को समझा जाए। तीस प्रतिशत एक बड़ी संख्या है। प्रभाव सीधा एंट्री लेवल या निचले स्तर वाले कर्मचारियों पर पड़ा। लाखों करोड़ों कमाने वाले आईआईटी, जेईई और नीट के अध्यापकों की तनख्वाह उतनी नहीं कम की गई। चूंकि कर्मचारियों को निकाले जाने से बदनामी होती, इसलिए पंद्रह हज़ार को बारह कर दिया और पच्चीस को बीस। ऑटो चालकों को अब शायद कम कहने का मौका मिले कि भैया विज्ञान नगर, तलवंडी या राजीव गांधी नगर या सिटी मॉल के यहाँ उतार दूंगा। गणितीय अपरिमेय संख्या ई के ऊपर द्विघात की दर से हॉस्टल बंद तो गए, ई स्क्वायर पे जो भी है, पर शायद अब कर्जे को चुकाने के लिए बीएड, पटवार, रीट, शिक्षक भर्ती के छात्रों को कम दाम पर दिया जा सकता है। अब थोड़ी भूत प्रेत की बातें। राजस्थान शायद अंधविश्वास के मामले में सबसे आगे हो। बोर्ड्स की बात है, पेट अचानक दुखने लगा। रोज इंजेक्शन लगाए गए पर कुछ हुआ नहीं। डॉक्टर बदले गए पर कोई फायदा नहीं। दर्द इतना कि मन ही मन मौत बेहतर है जैसे ख्याल आने लगे। हफ्ता गुजर गया, दर्द ज्यों का त्यों। नेपाल से तंत्र विद्या सीखे हुए एक जान तेरी के पास ले जाया गया। अंतर्मन से दुखी होते हुए उसने कहा, कोई पुराना है जो आने वाला है शरीर में। कौन है इससे पहले ये बताया जाए कि देवता अक्सर या तो गांव का कोई फेमस आदमी या कोई पुरखा आपको आता है किसी विशेष दिन, जैसे कि ग्यारस या चौदस यानी कि चतुर्दशी।
बेस्ट तरीका है।
मोजार्ट की सिम्फनी बजती है और विशेष क्षण देवता का आगमन होता है। पर यह कौन बताएगा कि एग्जैक्टली कौन आने वाला है। इसके लिए सब देवताओं के एक सरगना देवता भी होते हैं, जैसे पांच गांव का एक सरपंच। उनके यहाँ मुझे ले जाया गया, भभूत दी गई और कहा शायद दादा हैं जो रास्ता देख रहे हैं आने का।
हैं?
पूजा कराई गई पर कुछ ना हुआ।
कमाल है।
थक हार कर दस दिन बाद एंडोस्कोपी से पता किया तो पेट की एक नस के अंदर एक बबल बन गया था। पंद्रह दिन की दवाइयों में से सिर्फ़ एक दिन की दवा खाई और दर्द छूमंतर।
गम खाए थे क्या ये? ये गम खाए होंगे।
सबक यह कि आत्मा आपको आने वाली होती है, वो आपकी पेट की नस के अंदर के माइक्रो मिलीमीटर के बबल में रहने लगती है। शायद उसे रहने देना चाहिए क्योंकि सरकारी नौकरी ना हो, पर यदि आप चौदस के दिन गर्दन हिलाना जानते हों तो गुड्डू भैया वाली फुल इज़्ज़त मिल जाती है। सबको गूगल पर जाकर फोली ए ड्यो सर्च करना चाहिए। इसकी spelling F O L I E A D E U X है। सरपंच के आग्रह पर चिट्ठी के साथ कुछ विशेष खाने की वस्तु नहीं भेज पाऊँगा क्योंकि चौमासा लगा हुआ है। कोटा कचौरियों की पैकिंग में बाहर से अंदर की तरफ़ शायद नमी लीक हो जाए, खराब होने का संशय बना रहेगा। झट चौमासा के बाद झट सियाड़ा आ जाए तो और भी स्वाद आएगा। बाकी ताऊ को विशेष प्रणाम, सारा वैचारिक बोझ उतार कर विटलेस ह्यूमर दिखाने के लिए। जय हो।
जय हो गुरु। लेकिन ये जो बबल गम हाँ।
वहीं रहती है आत्मा।
नहीं लोग कहते हैं ना नाप गड़ा हुआ है नाप गड़ा हुआ है तुम्हारा यहाँ पे इस तरह की चीज़ें
जो पता चलेगा आज। हाँ। हाँ हाँ। वो धागे से नापते भी तो हैं।
नहीं उसको मतलब पेट उखड़ जाना।
हाँ।
पेट उखड़ना वो अलग है तो
लेकिन पेट उखड़ना इसका उससे कोई लेने देना नहीं
नाप नाप डिग गई आई।
हाँ।
हम्म हम्म।
जादू टोना से नेचुरल है।
वो तो नॉर्मली भारी सामान उठा लोगे तो
हाँ
हाँ।
पेट पेट उखड़ जाता है।
उसका सबसे अच्छा तरीका जो मैंने अपनाया और काम किया नाप के नीचे लोटा जो होता है ना ऐसे ज़मीन में रख लो नाप के नीचे ऐसे रख के लेट जाइए तो सही हो जाता है। क्योंकि छर्री शुरू हो जाती है नाप जब उखड़ता है छर्री मतलब टॉयलेट जाएँगे तो छर्र से निकलता है मामला पानी की तरह।
क्या छर्री सुर हो जाती? अच्छा उसको कहते हैं छर्री सुर हो गई।
छर्री छर्री शुरू हो गया।
एक्सपर्ट के देख रेख में ये तो स्टंट कीजिएगा।
हाँ। खुदरंग की चिट्ठी है। खानचा नमस्कार आदाब।
आदाब।
पहले गलत वक्त आपको ये संदेशा भेजने के लिए माफ़ी और शेर खान के लिए ढेरों बधाई। मैं भी एक तीन तालिया हूँ, मगर आज तक कोई चिट्ठी नहीं लिखी और पहली बार किसी को यूँ संदेशा दे रहा हूँ। तीन ताल सीज़न टू से ही देखना शुरू किया और मुरीद हो गया। ताऊ की दार्शनिक बातें दिमाग में रह गईं, सरदार से सीखा बातों को मोतियों की माला में पिरोना और आप आए और बस सीधा दिल में घुस गए। आप वो गार्जियन बन गए जिन्होंने मेरे, मुझे ज़िंदगी जीना सिखाया बिना किसी लोट के। उम्र में आपसे छोटा हूँ और एक हिमाकत कर रहा हूँ, उसके लिए अभी से माफ़ी।
नहीं करेंगे माफ़।
अगर जीवन में एक बार आपके साथ
हाय हाय बैठना है।
सेठ सेठी साहब।
बैठेंगे।
दम किया हुआ पानी पीने की तमन्ना है।
यार उसके लिए ऑलवेज welcome है मामला।
और एक तमन्ना ये भी है कि आपके साथ किसी जंगल या किसी पहाड़ पे जाना है जो आप जो कई किताब वर्षों लगा देगी ज्ञान देने में, वो शायद एक ट्रिप में मिल जाए। अभी आपको ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहते।
Sher Khan
I love you खानचा और शेर Khan बहुत ही ज़्यादा माहौल बना दे, ऐसी शुभकामनाएँ।
love you too thank you Guru. Sher Khan में तुमको कमी महसूस नहीं हो रह गया दम क्या हो पानी बैठना है एनी टाइम
अरे लेकिन ये बढ़िया सजेशन है यार एक ट्रिप प्लान किया जा सकता है। तीन ताल तीन ताल ट्रिप।
पैसा तुम दोगे।
आप देंगे और कौन देगा?
हम देंगे ये?
आप बड़े अभी बता रहे थे हमसे दस साल बड़े इनसे
फ़ैन
अरे यार
पाँच साल बड़े हैं।
बड़े लोग को तो मांगना ही नहीं चाहिए पैसा।
बड़े उम्र में है पैसे में नहीं है यार।
और नहीं तो क्या।
फिर तो ताऊ कौन है तो ताऊ ही डिसाइड करेंगे।
हाँ, पहाड़ पे।
अगली चिट्ठी ये विपुल यादव की मैं गुड़गांव का रहने वाला हूँ और नेटिव दिल्ली का हूँ। काफ़ी दिल्ली वालों को ये नहीं पता कि दिल्ली में सौयों गाँव हैं। ये सौ सौयों सौ से ज़्यादा गाँव हैं और सारी दिल्ली उनके आसपास बसी है।
सौ
ये मेरी पहली चिट्ठी है। कुछ छः महीने पहले एक क्लिप देखा जिसमें ताऊ अदानी से भीख मंगवा रहे थे।
<laughs> सही बात।
वार्तालाप इतना दिलचस्प लगा कि ढूंढना शुरू कर दिया कि ये कौन सा पॉडकास्ट है। मैं पॉडकास्ट कोई दस साल से वैसे सुन रहा हूँ, किंतु इंग्लिश वाले, जैसे कि जो रोगन का जो शो है, जो रोगन एक्सपीरियंस। हिंदी वाले सब बकवास ही लगे थे जब तक तीन ताल नहीं सुना था। आप सबकी वास्तव में जय हो। आप पहले वाले एपिसोड्स आपके निपटा रहा हूँ और अब केवल तीन ताल ही सुन रहा हूँ, इंग्लिश वाले सब छूट गए। कम से कम जब तक तीन ताल के सारे एपिसोड्स ना सुन लूँ। मैंने कभी भी चिट्ठी नहीं लिखी थी, ये पहली है जो तीन ताल परिवार इतना बड़ा होकर भी इतना निकट महसूस होता है, वो इस पॉडकास्ट की सबसे ख़ास बात है। अभी मुझे उसमें शामिल होने का मौका नहीं मिला क्योंकि मुझे पता नहीं कि जुड़ना कैसे, आप सहायता करें अगर कुछ तरीका हो तो। आखिर में ये कहूँगा कि जितना ताऊ को सुनता हूँ उतना ही अपने में ताऊ को देखता हूँ, पर अभी तक मैं बंदर के साथ होने वाली कला नहीं सीख पाया, पर वो भी हो जाएगा। कभी कभी लगता है कि अपनिच ताऊ है। खानचा अगर अपने किस्सों में नाम ले लेने लग गए तो शायद कुछ पुराने पुलिस केस सॉल्व हो जाएं। और कुलदीप एकदम परफेक्ट मॉडरेटर हैं। आशा है कि आप लोगों से मुलाकात का अवसर मिलेगा, बाकी तीन तालियों से बातचीत का भी। जय हो जय हो जय हो, गुड़गांव से विपुल यादव।
जय हो। जब इन्होंने लिखा ना कि गुड़गांव का रहने वाला हूँ गुड़गांव की बात सुनाता हूँ। <laughs> कुछ ऐसा टाइप के दिमाग में आया था।
हाँ
बहुत अच्छा अच्छी बात इन्होंने लिखी कि सौयों
सोइयों।
हम्म,
हाँ।
बहुत बढ़िया। Thank you thank you so much
और भाई वैसे तो दुनिया की पॉडकास्ट कम्युनिटी एक हो और आप अंग्रेज़ी वाले अपने प्रिय पॉडकास्ट सुन छोड़ करके हिंदी वाले सुन रहे हैं, बट वैसे मेरा निजी रिकमेंडेशन है कि अंग्रेज़ी वाले भी सुनते रहो, सारे पॉडकास्ट सुनने चाहिए।
क्या है?
मतलब मैं तो चाहता हूँ पॉडकास्ट इंडस्ट्री का वो बढ़े।
तीन ताल यार तुम्हें तुम पैसा लियो कहीं से बता रहे हैं। कुलदीप ताऊ नहीं आज जौन न तौन हो रहा है बता रहे तुम।
नहीं नहीं, हम तीन ताल में शुरू से सभी पॉडकास्ट साथ बढ़े।
लेकिन तीन ताल देखो हमने एप्पल पे अंग्रेज़ी वालों को भी क्या नाम रहा जॉनसन तौन
हम्म। जो रोगन जिनका जिक्र किया वो, अरे इसे तो थोड़ा सम्मान था।
रोगन जोश हो गया उनका।
<laughs> थोड़ा तो हम थोड़ा
<laughs> किसको सम्मान दे? जो हार गया उसको सम्मान कैसा?
नहीं तो
हाँ,
अहंकार नहीं आना अच्छा अहंकार नहीं आना चाहिए ठीक है।
भाई तो लगा रहेगा ऊपर नीचे। हाँ।
हाँ।
तो जो रोगन बहुत अच्छा, मतलब मैं वाकई उनका सुनना बहुत पसंद करता हूँ जब भी समय, बहुत लंबे पॉडकास्ट होते हैं उनके।
क्या मैंने सुना नहीं है क्या किस
मैंने भी
जो रोगन एक कॉमेडियन है अमेरिकन, और रैंडम वो मतलब वो इंटरव्यूज़ करते हैं, बट जो उनकी आर्ट है वो बातचीत की
चीज़ पे बोलते हैं? अच्छा वो। अच्छा हम्म
हम्म।
वो बहुत कमाल है। उनके मतलब वो मेरा ख्याल है कि पूरी दुनिया में एक ही बार ऐसा हुआ है कि एक पॉडकास्टर टॉप ट्रेंडिंग पर रहा है, ग्लोबल नंबर वन, वो जो रोगन थे।
हम्म ओके।
और मतलब स्किल वाले आदमी हैं और भारत में एप्पल पॉडकास्ट के मुताबिक हमने उनको पिछले जब हमारा शो आता है उसके दो तीन दिन तो जो हमारी रैंकिंग
हम्म। हम्म।
हम उनसे आगे निकल गए।
रहती है हम उनसे आगे थे।
आगे निकल गए थे।
तो शुक्रिया और विपुल भाई हो सकता है आपने ही जो रोगन छोड़ करके तीन
अच्छी बात।
और तभी तो हुआ है।
ताल शुरू कर दिया तो।
हम्म।
आनंद कुमार की चिट्ठी है अगली कि तीन ताल के सदस्यों को प्रणाम। बीते कुछ दिनों से तीन ताल सुन रहा हूँ और तीन ताल देखने का कारण ही मेरी इस चिट्ठी की कहानी है। आनंद कुमार नाम है, बिहार के लखीसराय से हूँ, मगर अभी अपनी बीटेक की डिग्री के लिए घर से दूर, बहुत दूर आईआईटी मद्रास में पढ़ाई कर रहा हूँ। सबके लिए ये दूरी अलग होगी, पर ये दूरी मेरे लिए हम से मैं की है। मैं साफ कर दूँ कि मैं घर की याद आने की ओर नहीं, बल्कि यादों के घर करने की ओर इशारा कर रहा हूँ। शायद ये एक जैसा ही है। खैर, वापस संदर्भ की ओर रुख करता हूँ। तीन ताल की बातचीत मेरे पिताजी और उनके दोस्तों के बीच होने वाली चर्चाओं की याद दिलाती है। ये वही अनुभव है जो पंचायत सीरीज़ देखते हुए आता है।
क्या बात।
ये मेरे उन कुछ प्रयासों में से है जो मुझे हम के करीब ले जाती है। मैं भी पश्चिम बंगाल के विष्णुपुर के दादाजी की तरह तीन ताल के एक एपिसोड को दो तीन दिनों में सुनता हूँ, थोड़े समय की पाबंदियों के कारण, लेकिन बीच में रुक रुक कर इसके एक एक विषय पर तात्कालिक शांति भी स्थापित कर लेता हूँ, क्योंकि दादाजी की तरह ना मेरी चाय की दुकान है और ना ही वहाँ मौजूद कुछ लोग जिनके साथ मैं इस पर चर्चा करूँ। किसी और भी विषय पर अगर चर्चा कर भी लूँ तो वो मैं तक रह जाती है, हम तक नहीं पहुँच पाती। मेरी चिट्ठी का दूसरा विषय है, जहाँ पहले के ज़माने ज़माने में कुछ यार दोस्त हुआ करते थे जो एक दूसरे को अच्छी तरह जाना करते थे, लेकिन आज तो जिन्हें ना भी जानो वो भी फ्रेंड हैं। ये कुछ ऐसा है कि कुल जमा दोस्ती उतनी ही है, लेकिन अब लेनदार कई हैं और आखिर किसी के हिस्से में कुछ आता नहीं है।
हम्म।
शायद ये तय करने के लिए मेरा तजुर्बा बहुत सूक्ष्म है और इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि लोगों के व्यावहारिक जीवन में आने वाले बदलावों पर भी कभी तीन ताल में चर्चा करें। भाषा की अशुद्धियों के लिए क्षमा प्रार्थी। इस चिट्ठी को पढ़ने के लिए धन्यवाद और ये पॉडकास्ट के ज़रिए अपनी बात साझा करने के लिए भी आप लोगों का धन्यवाद। जय हो।
जय हो गुरु।
आनंद कुमार हैं ये लखीसराय के और आईआईटी मद्रास में पढ़ाई कर रहे हैं।
क्या बात है।
आईआईटी वालों तक पहुंच गया है अब तीन ताल।
यार तीन ताल में ना इसका जो रेंज है ना कमाल का है। America, London, UP, Bihar, Jharkhand, हर जगह पढ़े लिखे लोग और हमारे आपके जैसे लोग भी जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उन वो भी सुन रहे हैं।
हाँ हाँ हम्म।
<laughs> तुम हंसे क्या है?
उनको नहीं शामिल किया ना।
ठीक है।
तो आ, हाँ ये एक आया कि कई लोगों ने कहा मैं परिवार में शामिल नहीं हो पाया हूँ। भाई अगर आप मित्रों तीन ताल सुनने लगे हो तो आप परिवार में शामिल हो,
जी।
बिल्कुल।
है ना। चिट्ठी लिख ली आपने तो फिर माला भी पहन
हम्म।
जय भद्रकाली वाला कसम हो गया
ली।
हम्म।
हाँ हाँ।
कि आप हमारे हैं। आपने सुन लिया आप हमारे जैसे मौलाना लोग कैसे करते हैं?
तो
हाथ मिलाए आज से आप हमारे मुरीद।
हाँ तो वो अभी ग्रुप में शामिल कुछ लोग नहीं हो पा रहे तो इसका बार बार वो तगादा कर रहे हैं।
तो एक बार जो तीन ताल सुना तीन ताल फैमिली का हो गया।
ग्रुप में टेक्निकल रीजन से उसकी लिमिट नहीं बढ़ पा रही। अब या तो हमें ग्रुप नंबर टू बनाना पड़ेगा क्योंकि उस ग्रुप की लिमिट बढ़ाने में भी समस्याएँ पेश आ रही हैं हमने तरीके उसकी कोशिश की है।
नया नंबर।
तो वो जो भी होगा सूचित कर देंगे।
तो जैसे नई दिल्ली पुरानी दिल्ली होता है तो नया तीन ताल पुरानी दिल्ली कर कर
हाँ वैसे बना देंगे बना देंगे। और डुअल सिटीजनशिप उसमें नहीं होगा।
हाँ
हम्म
हम्म, चांदनी चौक टू
वो सब एक बराबर होंगे।
हाँ।
चाइना।
हम्म।
<laughs> एक ही रखना पड़ेगा।
हाँ।
और वो नंबर वैसे है आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं वॉइस नोट भेज सकते हैं। दलवीर भाई की चिट्ठी का बहुत इंतज़ार है जो ऑडियो में कभी आएगी।
यार दलवीर भाई तुम ही कमी पूरी कर देते हो लेकिन दलवीर भाई की खुद की आएगी तो और मज़ा आएगा।
ऑडियो में आएगी तो भाई साहब कतई।
उसको ना दो बार पढ़ना।
तो हमारा व्हाट्सएप का नंबर है double nine five double three two double three zero three double nine five double three two double three zero three. इस पर आप डायरेक्ट हमें वॉइस नोट भेज सकते हैं। और अगर आपको लगता है व्हाट्सएप पे नहीं भेजना है मिस हो सकता है तो आप ईमेल कर दीजिए। वहाँ श्योर शॉट है कि हमारे प्रोड्यूसर उस पर निगाह ज़्यादा अटेंटिव तरीके से देख रखते हैं। वो है रेडियो एट Aaj Tak डॉट कॉम। लिखित हस्तलिखित ईमेल वाली टाइप की हुई टंकित अथवा मौखिक।
हम्म। क्या बात है कुलदीप।
जैसी भी चिट्ठियाँ भेजनी हो यहाँ भेज दीजिए रेडियो एट Aaj Tak डॉट कॉम पर।
सब
अगले एपिसोड में मुलाकात होगी ताऊ आ जाएँगे अगले।
अगले और वो वाला बोल दो ना।
और शेरखान <laughs> गुरु शेरखान का लिंक इसी वाले में नीचे है डिस्क्रिप्शन में सुनते
हाँ। हाँ।
देख लेना।
हुए। और वो छोटा होगा ज़्यादा बड़ा नहीं पहले वही निपटा दो। तीन ताल तो हफ़्ते भर चलता रहेगा।
अरे नहीं तीन ताल पहले बाद में शेर खान क्योंकि शेर खान तो तीन ताल का ही पार्ट है।
और बताइए उसमें भी चिट्ठियाँ लिखिए सेम नंबर उसके लिए भी है सेम ईमेल आईडी उसके लिए भी है उसके भी फीडबैक का इंतज़ार रहेगा।
इंतज़ार रहेगा सबका शेर खान और तीन ताल दोनों के लिए।
मिलते हैं अगले एपिसोड में।
Thank you जय
जय हो जय हो
जय हो जय हो
हो जय
जय हो।
जय हो।
हो जय हो।